तो अपन लोग अब स्टार्ट कर रहे हैं सर्वेइंग। ठीक है, तो भाई सर्वेइंग का पर्पस तो आप जानते हैं क्या होता है। हमें सर्वे करके बेसिकली क्या है, प्लान या मैप बनाना होता है ना, प्लान या मैप बनाना होता है हमें सर्वे में। चलिए तो सर्वे को क्लासीफाई करते हैं फटाफट। कहाँ रह गए बाकी सब, आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं, आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं। चलिए तो सबसे पहले तो देखो आपका जो क्वेश्चन आता है एग्जाम में वो क्लासिफिकेशन ऑफ सर्वेइंग पर आता है। तो सर्वेइंग को आप मोटा मोटा दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हो, geodetic surveying and plane surveying, geodetic and plane. तो एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लेता है कि कर्वेचर को कंसीडर करते हुए ना, ठीक है। तो <clears throat> आपको मालूम है जियोडेटिक सर्वेइंग में हम लोग क्या करते हैं, कर्वेचर को, अर्थ के कर्वेचर को क्या करते हैं हम लोग कंसीडर करते हैं, जबकि प्लेन सर्वेइंग में हम लोग अर्थ के कर्वेचर को कंसीडर नहीं करते हैं। ठीक है, चलिए अब जो जियोडेटिक सर्वेइंग होता है ये department of national survey of India NSI के द्वारा किया जाता है। अब यहाँ पर कुछ पॉइंट्स हैं जो कभी-कभी जेई लेवल पे पूछ लेता है, कभी-कभी जेई लेवल पे पूछ लेता है। जैसे कर्वेचर को इफेक्ट को समझना, ये हमारा जो अर्थ है, अर्थ की शेप आप लोग जानते हैं ऑबलेट स्फेरॉइड शेप होती है। क्या होती है? ऑबलेट स्फेरॉइड, स्फेरॉइड शेप। देखिए ध्यान से, तो अर्थ पर क्या होता है कि मान लीजिए दो पॉइंट हैं और इनके बीच में यहाँ पर अगर एक कॉर्ड, इस कॉर्ड की लेंथ मैं मेजर करता हूँ और इसके अलोंग अगर मैं लेंथ मेजर करता हूँ तो आपको मालूम है 12.33 किलोमीटर लंबी आर्क, ये जो इतनी लंबी आर्क होगी इसमें और कॉर्ड में केवल एक सेंटीमीटर का डिफरेंस होगा। There will be only one difference of one centimetre only. ठीक है, इसी तरह से अगर साढ़े अट्ठारह किलोमीटर लंबी, 18.5 किलोमीटर लंबी लंबी आर्क लेंगे तो कॉर्ड लेंथ में और इसमें केवल 1.52 सेंटीमीटर का डिफरेंस आएगा। ठीक है, अब यही लेंथ क्यों, क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन इस पर आया है। ठीक है, और 195.5 किलोमीटर स्क्वायर तक, पहले ये 250 के करीब आता था एग्जाम में, अब 195.5, 195.5 किलोमीटर स्क्वायर तक, इतने एरिया तक कर्वेचर का कोई इफेक्ट नहीं आएगा।
ठीक है, चलिए now classification of surveying based on purpose. Purpose के बेसिस पर टोपोग्राफिकल सर्वे। टोपोग्राफिकल सर्वे में क्या होता है, किसी एरिया का उसकी जो शेप है, फीचर्स हैं, उनको जानने के लिए, हिंदी बोलते हैं स्थल, स्थलाकृतिक सर्वे, स्थल की आकृति के बारे में। Then engineering survey, engineering purpose के लिए। कैडेस्ट्रल सर्वे, प्रॉपर्टी की बाउंड्रीज को डिसाइड करने के लिए। हाइड्रोग्राफिक सर्वे, वाटर बॉडीज के लिए। एस्ट्रोनॉमिक सर्वे, हेवनली बॉडीज के लिए, ठीक है, ये सब पूछा जाता है। देन जियोलॉजिकल सर्वे, तो अर्थ की कोर, अर्थ की जो क्रस्ट वगैरह है उसको स्टडी करने के लिए, मिनरल्स वगैरह के लिए, वो सब इतना इंपॉर्टेंट नहीं होता। जो मेन सर्वे है, जो हमें क्लासिफिकेशन समझना होता है, वो होता है बेस्ड ऑन द इंस्ट्रूमेंट, और इसी के बेसिस पर हमें सर्वे पढ़ना भी होता है। जैसे चेन सर्वेइंग, तो चेन सर्वेइंग का मतलब केवल चेन यूज करेंगे ऐसा नहीं है। चेन सर्वे का मतलब होता है इसमें केवल लीनियर मेजरमेंट लोगे। क्या लोगे? लीनियर, चाहे चेन से लो, चाहे टेप से लो, चाहे कुछ और इंस्ट्रूमेंट हो, but when only linear measurements are taken then it is called chain surveying. Compass survey, compass survey में क्या होगा, लेंथ के साथ साथ एंगल्स भी मेजर किए जाएंगे। लेवलिंग में हम लोग क्या करते हैं, बेसिकली वर्टिकल प्रोफाइल में वर्क करते हैं, कहाँ पर लेवल बढ़ रहा है, कहाँ पर लेवल डाउन हो रहा है, उसको लेवलिंग में पड़ता है। प्लेन टेबल सर्वेइंग, ये एक ऐसा सर्वेइंग है जो बहुत फास्ट है और इसमें ऑफिस वर्क और फील्ड वर्क दोनों एक साथ हो जाता है। थियोडोलाइट सर्वे, थियोडोलाइट एक बहुत हाईली प्रिसाइज इंस्ट्रूमेंट होता है, ठीक है, जिसमें आप लोग वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल दोनों एंगल मेजर कर सकते हो, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। टैकोमेट्रिक सर्वे में क्या होता है, ऐसी जगह जहां पर चेन के थ्रू लेंथ मेजर करना डिफिकल्ट होता है, वहां पर हम लोग टैकोमेट्रिक सर्वे कर लेते हैं। टैकोमीटर क्या होता है, एक तरह का थियोडोलाइट ही होता है जिसमें स्पेशल टाइप का क्या करते हैं, स्टैडिया डायफ्राम यूज करते हैं और सिमिलर ट्रायंगल के कॉन्सेप्ट पर ये बेस्ड होता है। जबकि प्लेन टेबल जो है वो पैरेलल, पैरेललिज्म या पैरेलल लाइन के कॉन्सेप्ट पर बेस्ड होता है। फिर एक फोटोग्रामेट्रिक सर्वे जिसमें हम लोग फोटोग्राफ्स का यूज करके सर्वे, सर्वे करेंगे, and then EDM, electromagnetic distance measurement, ये सर्वे होगा, ठीक है भैया। चलिए, तो सबसे पहले दो, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है, प्रिंसिपल ऑफ सर्वेइंग। तो दो मेन प्रिंसिपल होते हैं, आप जानते हैं, work from whole to part and locate a point by at least two measurement. तो बाहर से अंदर की ओर सर्वे होता है, ठीक है, ताकि एरर एक्यूमुलेट ना हो, और किसी भी पॉइंट को लोकेट करने के लिए कम से कम दो वेल एस्टेब्लिश पॉइंट की जरूरत पड़ती है। एग्जाम में पूछा जाता है, आपको भी मालूम है। दो पॉइंट से आप कई तरीके से किसी थर्ड पॉइंट को एस्टेब्लिश कर सकते हो, जैसे दोनों से एंगल पता हो, दोनों से डिस्टेंस पता हो, दोनों के बीच में परपेंडिकुलर हमने ड्रॉ किया उस पर डिस्टेंस मालूम हो, एक पॉइंट से इस लाइन से एंगल और इस पॉइंट से डिस्टेंस मालूम हो, दोनों पॉइंट से एंगल्स मालूम हो, ये सारे तरीके हो सकते हैं।
फिर होता है जब भी हम लोग कोई मैप या प्लान बनाते हैं, स्केल केवल मैप का ही हो ये कोई ज़रूरी नहीं है, प्लान, ठीक है। तो प्लान या मैप को हम लोग किसी स्केल पर बनाते हैं तो किसका स्केल ज़्यादा होता है, प्लान का स्केल बड़ा होता है या मैप का स्केल बड़ा होता है? जल्दी बताइए, किसका स्केल बड़ा होता है, मैप का या प्लान का? याद रखिएगा प्लान को लार्ज स्केल पर बनाया जाता है और मैप को छोटे स्केल पर बनाया जाता है। प्लान को लार्ज स्केल पर, लार्ज स्केल, जबकि मैप स्मॉल स्केल। कैसे पता करते हैं? तो इसके लिए रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन होता है। रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन का मतलब क्या होता है? Map distance upon ground distance. जैसे हमने कहा ग्राउंड पर जो डिस्टेंस है 10 मीटर, ठीक है, या मान लीजिए 20 मीटर, और उसको मैप पर दिखा रहे हैं हम लोग 10 सेंटीमीटर से, तो इसका मतलब क्या हो गया कि एक सेंटीमीटर जो है वो 20 मीटर डिस्टेंस बता रहा है, ठीक है। यही क्या होता है, स्केल होता है, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे हमने कहा कि स्केल वन अपॉन हंड्रेड का है, तो इसका मतलब एक से one centimetre on map is hundred centimetre on ground. One centimetre अगर एक किलोमीटर के इक्विवेलेंट है तो इसका जो रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन निकालना होगा, तो रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन के लिए याद रखिएगा सेम यूनिट में होना चाहिए, तो किलोमीटर को भी हम लोग क्या करेंगे, सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे। तो एक किलोमीटर में कितना होता है, हज़ार मीटर, और ये हंड्रेड सेंटीमीटर चला गया तो ये हो गया वन अपॉइंट टेन की पावर फाइव। एग्जाम में आता है क्वेश्चन पहचानने को कि सबसे बड़ा स्केल कौन सा है। अब कई तरह के स्केल होते हैं हमारे पास, plane scale, diagonal scale, vernier scale, shrunk scale. Plane scale जो नॉर्मली आप स्केल यूज करते हो, जिसमें आप यूनिट और टेंथ को मेजर कर सकते हो, जैसे सेंटीमीटर और मिलीमीटर को, वो प्लेन स्केल हो गया। डायगोनल स्केल में क्या होता है, आप एक ही समय पर यूनिट, टेंथ और हंड्रेड को मेजर कर सकते हो, ठीक है, डेसीमीटर, सेंटीमीटर, मिलीमीटर जैसे। वर्नियर स्केल आप ऑलरेडी जानते हैं। वर्नियर स्केल दो तरह का होता है, डायरेक्ट वर्नियर और रेट्रोग्रेड वर्नियर। और एक होता है श्रंक स्केल, जब कोई पुराना मैप जब श्रिंक कर जाता है तब हम श्रंक स्केल यूज करते हैं। तो plane scale use to measure two dimension only like units and tenth. Diagonal scale तीन के लिए, metre, decimetre, centimetre, decimetre, centimetre, millimetre etcetera. फिर वर्नियर दो तरीके का, डायरेक्ट वर्नियर। डायरेक्ट वर्नियर में क्या होता है कि n minus one division of main scale are equal to n division of vernier scale. Retrograde में क्या होता है, मेन स्केल के एन प्लस द वन डिवीजन और वर्नियर के एन डिवीजन। इंपॉर्टेंट ये नहीं है, इंपॉर्टेंट है ये लीस्ट काउंट। आपको याद होगा मैंने इस पर क्वेश्चन भी करवाया था लीस्ट काउंट पर। तो लीस्ट काउंट क्या होता है, S upon N. Least count क्या होता है, इसको याद रखिएगा एस अपॉन एन। एस क्या है, मेन स्केल के एक डिवीजन की माप, और एन क्या है, number of divisions on vernier. For example अगर मैं कहूं कि आपका जो मेन स्केल है उस पर जो सबसे छोटा डिवीजन है वो एक एम एम का है और वर्नियर स्केल पर टेन डिवीजन है, तो इसकी जो लीस्ट काउंट होगी वो वन अपॉइंट टेन यानी कि जीरो पॉइंट वन एम एम होगी। आप इसे जीरो पॉइंट वन एम एम तक मेजर कर सकते हैं, तो इसको याद रखिएगा, इससे एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है। फिर एक होता है श्रंक स्केल। श्रिंक स्केल का मतलब क्या होता है, पुराने जो पहले स्केल होते थे उनमें क्या होता है, जैसे यहाँ पे लिख दिया एक सेंटीमीटर बराबर वन मीटर। अब याद रखिएगा जो मैप होता है या जो प्लान होता है उस पर यहाँ पर डायमेंशंस लिखी नहीं जाती हैं कि ये दस मीटर है, ये पाँच मीटर है, ना, इनको केवल स्केल पर बनाकर छोड़ दिया जाता है और स्केल यहाँ पर लिख देते हैं एक सेंटीमीटर बराबर वन मीटर। अब सपोज कीजिए कि जिस समय ये मैप बनाया गया था, जिस समय ये मैप बनाया गया था उस समय ये जो ए से बी के बीच की डिस्टेंस है ये यहाँ पर दो सेंटीमीटर थी, ठीक है, और हम मान के चले कि एक सेंटीमीटर बराबर कितना है, एक मीटर है, ठीक है। तो मान लो ये जो ए बी डिस्टेंस है वो हमने इनिशियली जब प्लॉट की थी उस समय ये ए बी दो सेंटीमीटर थी और हमने मानकर चले कि एक सेंटीमीटर बराबर एक मीटर, तो बेसिकली ए बी डिस्टेंस जो ग्राउंड पर होगी वो कितनी होगी, दो मीटर होगी। लेकिन बहुत समय बाद दस बीस तीस चालीस पचास साल बाद जब इस मैप को दोबारा उठाया गया, प्लान को, और इसको मेजर किया गया तो पता चला कि ये 1.98 सेंटीमीटर है। कितना है, 1.98 सेंटीमीटर है। अब यहाँ पे क्या लिखा हुआ, एक सेंटीमीटर बराबर एक मीटर, तो आप ये क्या सोचोगे कि ये this distance should be, this distance should be 1.98 metre, यही तो सोचोगे आप। क्यों? क्योंकि जितनी लेंथ ये होगी उसको आप स्केल से मल्टीप्लाई कर दोगे। अब हुआ क्या, ये डिस्टेंस ग्राउंड पर तो दो मीटर ही रही ना, ग्राउंड पर डिस्टेंस थोड़ा चेंज रहेगी, ग्राउंड पर तो दो मीटर थी, दो मीटर ही रहेगी, लेकिन कागज सिकुड़ता है, ठीक है, ये कागज क्या होता है, पेपर क्या होता है, सिकुड़ता है, उसकी वजह से लेंथ थोड़ी सी क्या कर गई थी, श्रिंक कर गई थी। ये क्या कर गई थी, श्रिंक कर गई थी, जिससे आपको रीडिंग क्या मिल रही है, गलत मिल रही है। रीडिंग क्या मिल रही है, गलत मिल रही है। तो ऐसे केस में हम लोग क्या करते हैं, श्रिंक स्केल का यूज करते हैं, श्रिंक स्केल का यूज करते हैं। तो उसके लिए क्या किया जाता है कि यहाँ पर लिखने के साथ साथ एक सेंटीमीटर बराबर एक मीटर लिखने के साथ साथ यहाँ पर ये बना भी दिया जाता है। उस समय पर जब ये मैप बनाया गया था तब वहां पर एक लाइन खींच दी कि एक सेंटीमीटर बराबर इतना। अब सोचो अगर ये लेंथ सिकुड़ी है, यहाँ पर वन सेंटीमीटर भी क्या हो गया होगा, कम हो गया होगा। तो यहां से हमें मालूम चल जाएगा कि अब मान लो, बहुत कॉमन सेंस से आप इस सवाल को कर सकते हो, बिल्कुल बेसिक से, बच्चों वाले मेथड से, यूनिटरी लेवल से।
यूनिटरी लेवल से। तो मान लो यहाँ पर क्या हो गया, हमने कहा कि पहले ये डिस्टेंस ए बी जो थी वो पेपर पर वन सेंटीमीटर थी, वन सेंटीमीटर, बट आज की डेट में सिकुड़ कर, आज की डेट में सिकुड़ कर ये वैल्यू कितनी रह गई, zero point nine, zero point nine eight centimetre. तो हम कहेंगे आज का 0.98 सेंटीमीटर उस समय का कितना बता रहा था, एक सेंटीमीटर। तो आज का एक सेंटीमीटर उस समय का कितना बताएगा, one upon zero point nine eight centimetre. तो ये डिस्टेंस जो आज की डेट में 1.98 है, मान लो आज की डेट में 1.98 क्या आज की डेट में मान लो ये दो सेंटीमीटर मान लेते हैं, आज की में दो सेंटीमीटर। तो आज का दो सेंटीमीटर उस समय का कितना सेंटीमीटर बताएगा, one upon zero point nine eight into two, ये बताएगा। तो यानी कि आपके पास क्या आ गया, ये ओरिजिनल लेंथ आ गई कि ये लेंथ ओरिजिनली कितनी रही होगी, ये लेंथ ओरिजिनली श्रिंक होने से पहले ये लेंथ कितनी रही होगी वो आपको मालूम चल गई। अब जब ये लेंथ मालूम चल गई तो आपको मालूम है कि अगर एक सेंटीमीटर बराबर एक मीटर है तो इतनी लेंथ कितने के बराबर होगी, एक मीटर से मल्टीप्लाई कर दो, समझ गए। तो सिंपल सा तरीका क्या है, यहां से हमें मालूम चल जाएगा कि ओरिजिनली जो एक सेंटीमीटर था वो आज की डेट में अगर पॉइंट नाइन एट सेंटीमीटर है तो आज का पॉइंट नाइन एट सेंटीमीटर उस समय का एक सेंटीमीटर था, तो आज का एक सेंटीमीटर उस समय का one upon zero point nine eight था, तो आज का दो सेंटीमीटर उस समय का कितना रहा होगा, ये रहा होगा। तो हमें इसकी क्या आ गई, ओरिजिनल लेंथ मालूम चल गई। अब ओरिजिनल लेंथ को स्केल से मल्टीप्लाई कर दोगे तो ग्राउंड की डिस्टेंस आ जाएगी, क्योंकि ग्राउंड पर डिस्टेंस थोड़ा ना सिकुड़ रही है, पेपर ही तो सिकुड़ रहा है। चलिए अब यहाँ पर श्रंक स्केल देखते हैं क्या होता है। श्रंक स्केल बराबर होता है original scale into shrinkage factor. जहां श्रिंकेज फैक्टर क्या होता है, तो श्रिंकेज रेशो या श्रिंकेज फैक्टर बराबर होता है shrunk length upon original length, shrunk length upon original length, ये श्रिंकेज फैक्टर होता है अगर एग्जाम में आपसे पूछ लें। ये होता है shrunk scale upon original scale या shrunk R F upon original R F, ठीक है। अगर आपको करेक्ट डिस्टेंस निकालनी है मैप पर, ठीक है, तो आप इससे भी, यहां से भी निकाल सकते हैं, measure distance on map upon shrinkage ratio, ठीक है। तो आप श्रिंकेज रेशो निकाल लो, ठीक है। फॉर एग्जांपल इसी केस में, ठीक है, अगर मैं ध्यान से देखूं तो ये वन अपॉन क्या, this is zero point nine eight upon one और इंटू टू, ये क्या है, ये जो अपॉन में लिखा हुआ है श्रिंकेज फैक्टर ही तो है। 0.98 क्या है, श्रंक डिस्टेंस, और वन क्या है, ओरिजिनल डिस्टेंस, तो ये क्या होगा, श्रिंकेज फैक्टर। तो वन अपॉन श्रिंकेज फैक्टर या shrinkage ratio into measure distance on map, वो क्या है, दो, यही करेक्ट डिस्टेंस आ गई, ठीक है। तो इससे भी आप कर सकते हैं, नहीं तो कॉमन सेंस जो यूनिटरी मेथड है उससे कीजिए, यूनिटरी मेथड से कीजिए तो ज़्यादा बेटर है।
ठीक है। नाउ अगर आपने रॉन्ग स्केल यूज कर लिया, अगर सही स्केल की जगह रॉन्ग स्केल यूज कर लिया, जैसे मान लीजिए एक सेंटीमीटर बराबर पढ़ना था दस मीटर, बट आपने पढ़ लिया एक सेंटीमीटर बराबर एक मीटर, गलत पढ़ लिया, तो ऐसे केस में सही लेंथ निकालने का फॉर्मूला होता है करेक्ट इंटू करेक्ट बराबर wrong into wrong, correct length into correct R F बराबर wrong length into wrong R F, ठीक है। इस फॉर्मूले से आप करेक्ट लेंथ निकाल सकते हो, तो करेक्ट इंटू करेक्ट बराबर रॉन्ग इंटू रॉन्ग। चलिए अब इसकी कोई जरूरत नहीं है, इसकी कोई जरूरत नहीं है, इसकी कोई जरूरत नहीं है, इसकी भी कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। लीनियर मेजरमेंट, लीनियर मेजरमेंट को ही आप लोग क्या करते हैं, चेन सर्वेइंग मानकर पढ़ते हैं। क्या मानकर पढ़ते हैं, चेन सर्वेइंग। इसमें कुछ टर्म्स यूज होती हैं। तो पहली बात तो ये होता है कि लीनियर मेजरमेंट में, या जिसको आप लोग चेन सर्वे भी बोलते हैं, क्या बोलते हैं, चेन सर्वे। चेन सर्वे में ओनली लीनियर मेजरमेंट्स ली जाती हैं। क्या, लीनियर मेजरमेंट्स, नो एंगल, कोई भी एंगुलर मेजरमेंट जो है वो नहीं लिया जाता है, ठीक है। लेकिन इसके लिए आप चेन ही यूज करें ये कोई जरूरी नहीं है, आप टेप यूज करेंगे तब भी उसको चेन, नाम चेन सर्वे ही दिया जाएगा, ठीक है। चलिए इसमें कुछ टर्म्स होते हैं, जैसे main station. Main station it is a point in chain survey where two triangle sides meet. जहां पर दो ट्रायंगल की साइड्स मिलेंगी उसको हम लोग क्या बोलेंगे, मेन स्टेशन बोलेंगे। Main survey line, main lines को मिलाने वाली main survey line. Tie station और सब्सिडरी स्टेशन, ठीक है। तो कई बार क्या होता है कि मेन लाइन से जो ऑफसेट्स होते हैं वो बहुत, उनकी लेंथ ज़्यादा आती है, जिन पॉइंट की डिटेल लेनी है वो पॉइंट दूर होते हैं, तो हम लोग क्या करते हैं मेन लाइन, मेन मेन लाइंस पर कुछ और स्टेशन एज्यूम कर लेते हैं जिनको हम लोग टाई स्टेशन या सब्सिडरी स्टेशन बोलते हैं। बेस लाइन क्या होता है, जो लॉन्गेस्ट सर्वे लाइन होती है उसको बेस लाइन बोला जाता है। प्रूफ लाइन या चेक लाइन जो होती है वो सर्वे वर्क की एक्यूरेसी को मेजर करने के लिए करते हैं। इसके लिए करते क्या है कि जब सर्वे वर्क कंप्लीट हो जाता है तो दो लाइन पर ये दो पॉइंट ले लेंगे और इन पॉइंट्स के बीच की डिस्टेंस को मैप पर मेजर करेंगे और ग्राउंड पर मेजर करेंगे। अगर ये दोनों डिस्टेंसेस सेम आती हैं इसका मतलब आपका जो सर्वे वर्क है वो ठीक है, और अगर इसमें एरर आता है इसका मतलब क्या है, गलती है। ऑफसेट क्या होता है, distance of any point from survey line is called offset. जैसे ये सर्वे लाइन है और यहाँ पर ये कोई पॉइंट है तो इसकी डिस्टेंस जो होगी यहाँ से वो आपकी ऑफसेट होगी। What is chainage? तो chainage is nothing but distance, chainage is distance in the progress of survey, ठीक है। तो जैसे आप इस लाइन इस तरह से या इस लाइन के अलोंग सर्वे कर रहे थे तो ए से बी तक की जो डिस्टेंस होगी उसको चेनेज बोलोगे, इसको क्या बोलोगे, चेनेज बोलोगे। यहाँ पर देखिए तो जैसे ये ए बी सी और डी ये आपके मेन स्टेशन थे, ये डी और बी को मिलाने वाली जो सबसे लंबी लाइन है वो आपके पास बेस लाइन होगी, ये बेस लाइन होगी, ठीक है, बेस लाइन।
अब मान लीजिए मुझे इस पॉइंट को क्या करना था, इस पॉइंट की डिस्टेंस मेजर करनी थी, ये पॉइंट यहाँ से बहुत दूरी पर था, तो मैंने क्या कर दिया, ये एक स्टेशन ई और एक स्टेशन एफ ले लिया, इनको मिला दिया, तो ये हमारे पास बन गई टाई लाइन, और ई और एफ जो हो गए वो टाई स्टेशन हो गए। तो यहाँ से मैं बड़ी आसानी से इस पॉइंट की डिस्टेंस को या इस पॉइंट को या किसी को भी मेजर कर सकता हूँ। ये जी और ये एच, ये दो पॉइंट ले लिए, इन दो पॉइंट को मिलाया तो ये हमारी बन गई चेक लाइन, ठीक है। तो इनके करस्पॉन्डिंग ग्राउंड पर जो पॉइंट होंगे उनकी डिस्टेंस और यहाँ पर जो डिस्टेंस है स्केल अप्लाई करने के बाद में सेम आनी चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पर सवाल ये आता है कि ये जो हमने टाई लाइन बनाई थी ये भी तो चेक लाइन का काम कर सकती है। हाँ बिल्कुल, तो टाई लाइन जो है वो चेक लाइन का भी काम कर सकती है, ठीक है। तो ये भी सवाल एग्जाम में पूछा जाता है, ये भी सवाल पूछा जाता है। अब हम लोग करते क्या है, ट्रायंगल्स बना बना कर, जैसे इन दोनों के रेस्पेक्ट में हमने ये पॉइंट निकाला, एक ट्रायंगल बन गया, फिर इसके और इसके कॉन्टेक्स्ट में ये पॉइंट हो गया, ये ट्रायंगल बन गया, ठीक है। फिर ये पॉइंट आ गया, ये आ गया, इस इन दोनों के थ्रू ये वाला पॉइंट आ जाएगा, ठीक है। फिर ये मालूम है, ये मालूम है, इसके थ्रू ये पॉइंट आ जाएगा, ठीक है। तो ट्रायंगल बना बनाकर हम लोग जो है वो चेन सर्वेइंग करते हैं। तो चेन सर्वेइंग का मेन प्रिंसिपल क्या होता है, ट्रायंगुलेशन, ट्रायंगल्स के थ्रू, ठीक है। अब यहाँ पर सवाल आता है कि वेल कंडीशन ट्रायंगल क्या होता है। तो ध्यान दो, अगर ये एंगल बहुत कम होगा, ठीक है, बहुत कम होगा, तो यहाँ पर जो ऑफसेट्स होते हैं या जो लाइंस होती हैं वो ओवरलैप करती है, क्लैरिटी नहीं होती। तो वेल कंडीशन ट्रायंगल के लिए जो एंगल होता है वो 30 डिग्री से कम नहीं होना चाहिए और 120 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। देखो ये एंगल 120 से ज़्यादा और ये एंगल 30 डिग्री से कम तो गड़बड़ है। सबसे बढ़िया ट्रायंगल होता है इक्विलेटरल ट्रायंगल, जब तीनों एंगल कितने होते हैं आपके, जब तीनों एंगल आपके कितने होते हैं, 60 डिग्री के होते हैं, ठीक है। तो वेल कंडीशन ट्रायंगल की डेफिनेशन आपसे एग्जाम में पूछी जा सकती है, ठीक है। इक्विपमेंट्स कौन कौन से यूज करते हैं, तो सर्वेइंग चेन, सर्वेइंग चेन कई तरह के होते हैं, revenue chain, gunters chain, engineers chain, metric chain. Revenue chain 33 feet लंबी होती है, गंटर्स छियासठ फीट, इंजीनियर्स चेन सौ, सौ फीट ही चेन। तो 100 फीट चेन को पहले इंजीनियर्स चेन बोलते थे बिकॉज अंग्रेजों के ज़माने में फुट पाउंड सिस्टम ही होता था, ठीक है, तो तब के। लेकिन आज की इंजीनियरिंग चेन जो है वो मीट्रिक चेन है, अब हम लोग इसको यूज़ करते हैं। ये दो लेंथ में होती है मेनली, 30 मीटर में और 20 मीटर में, ठीक है। तो इसका जो एक लिंक होता है, जो एक लिंक होता है, हाँ तीस पॉलीगन, एक लिंक जो होता है वो 20 सेंटीमीटर का होता है, 20 सेंटीमीटर का, ठीक है। तो 30 मीटर में 150 लिंक आते हैं और 20 मीटर में 100 आते हैं। तो one link is equals to 20 centimetre exam में पूछा जाता है। 30 मीटर में कितने लिंक होते हैं, 150, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। एज पर I S specification 1 metre की लेंथ में प्लस माइनस टू से ज़्यादा का चेंज नहीं आना चाहिए, ठीक है। हर 5 मीटर के बाद में एक ब्रास की टल्ली लगी होती है, टैली लगी होती है, उससे मालूम चल जाता है 5-5 मीटर पूरे हो गए। 20 मीटर की चेन में टोटल प्लस माइनस पाँच एम से ज़्यादा की एरर नहीं होनी चाहिए। 30 मीटर की चेन में प्लस माइनस आठ एम एम से ज़्यादा की एरर नहीं होनी चाहिए। ये भी आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, ये भी आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है।
फिर होता है टेप। टेप भी कई तरह होता है, क्लॉथ या linen tape, metallic tape, steel tape, invar tape. Cloth कपड़े का टेप नॉर्मल वर्क के लिए जो टेलर वगैरह होता है उनके पास भी होता है, लेकिन यूज़ यूज़ करके टूट जाता है, ख़राब हो जाता है। तो फिर बनता है मेटेलिक। नाम मेटेलिक है लेकिन मेटल का नहीं होता, एक्चुअली एक कपड़े का ही टेप होता है, उसके अंदर मेटल के क्या होता है, वायर लगा दी जाते हैं, मेटेलिक टेप हो गया। उसके बाद आया स्टील टेप, लेकिन स्टील का क्या होता है, कोफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपेंशन बहुत ज़्यादा होता है, तो टेम्परेचर का इफेक्ट पड़ जाता है। टेम्परेचर की वजह से टेप की लेंथ घट बढ़ जाएगी, जिसकी वजह से रीडिंग्स में गलती आएगी। तो हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर एक अलॉय मेटल यूज़ करते हैं, इनवार, इनवार, ठीक है। तो ये देखा जाता है कि जो अल्फा इनवार होता है वो क-, बहुत कम होता है स्टील से, zero point one two two into ten raised to minus six. तो इस पर टेम्परेचर का इफेक्ट क्या है, कम पड़ता है। और जो इनवार होती है वो स्टील और निकल का क्या होती है, निकल का एक अलॉय होती है, ये भी आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। फिर होते हैं पैग्स। पैग्स जो होते हैं वो बेसिकली लकड़ी के खूंटे होते हैं, ठीक है। इनको ग्राउंड के अंदर पेनिट्रेट करने से मालूम चल जाता है कि स्टेशन क्या है। फिर होते हैं एरो। एरो का काम क्या होता है कि जैसे जैसे चेन पूरी होती रहेंगी वहाँ पर एरो लगाते जाएंगे, तो एरो को काउंट करके मालूम चल जाता है कि भैया कितनी चेन, कितनी चेन हमारी हो गई, क्योंकि एक उसके थ्रू हम लोग को क्या करना है, मेजरमेंट करना है। देन है रेंजिंग रॉड, ठीक है। स्ट्रेट लाइन में हम लोग डिस्टेंसेस को मेजर करते हैं, ठीक है। अब मान लीजिए ए से बी ये 100 मीटर की डिस्टेंस है, तो आप लोग सीधी रेखा में चल रहे हो या नहीं चल रहे हो वो कैसे मालूम चलेगा, तो रेंजिंग के थ्रू चलेगा, ठीक है। एक ऑफसेट रॉड होती है, ये भी रेंजिंग रॉड की तरह ही होती है, और इसमें एक ओपन हुक लगा होता है, इसे झाड़ी झंकार में चेन फंस जाए तो उसका आप निकाल भी सकते हो, उसका आप निकाल भी सकते हो, ठीक है। और आपके रेंजिंग रॉड 2 से 3 मीटर की होती है, जैसे ब्लैक एंड व्हाइट या रेड एंड व्हाइट कलर की इस तरह की स्ट्रिप्स जो हैं वो लगी होती हैं, ठीक है। फिर कभी कभी क्या होता है, यहाँ पर राइट एंगल पर ऑफसेट लेने होते हैं, तो एंगल मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट तो हमारे पास होता नहीं है, एंगल तो यूज़ करते नहीं है, लेकिन हम ओपन क्रॉस स्टाफ या फ्रेंच क्रॉस स्टाफ टाइप के कुछ इंस्ट्रूमेंट यूज़ करते हैं, जिनकी हेल्प से हम लोग क्या करते हैं, मान लीजिए मेन सर्वे लाइन है, ये मेन सर्वे लाइन है, ठीक है, तो इसके थ्रू हम लोग क्या करते हैं, इसके परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ कर सकते हैं। इसी तरह से फ्रेंच क्रॉस स्टाफ होता है, इसकी खासियत ये होती है कि इसमें 90 डिग्री के साथ साथ 45 डिग्री, 90 डिग्री और 135 डिग्री, यानी कि 45 के मल्टीपल में भी एंगल्स में पर ऑफसेट ड्रॉ किए जा सकते हैं। इसी तरह के कुछ और इंस्ट्रूमेंट होते हैं, जैसे ऑप्टिकल स्क्वायर या प्रिज्म स्क्वायर। ऑप्टिकल स्क्वायर या प्रिज्म स्क्वायर ये लाइट के रिफ्लेक्शन पर बेस्ड हैं और इनका भी सेम पर्पस होता है। यहाँ पर दो मिरर या यहाँ पर दो प्रिज्म जो होते हैं वो 45 डिग्री के एंगल पर होते हैं, याद रखना 45 डिग्री के, क्योंकि 45 डिग्री पर अगर दो मिरर या प्रिज्म को रखा जाए तो मल्टीपल रिफ्लेक्शन के बाद में लाइट जो होती है वो 90 डिग्री पर रिफ्लेक्ट हो जाती है, 90 डिग्री पर। इसी तरीके से एक इंस्ट्रूमेंट होता है क्लाइनोमीटर, इसका काम होता है इंक्लिनेशन मेजर करना, इंक्लिनेशन मेजर करना।
हाँ, ऑफसेट रॉड के दो काम होते हैं। ऑफसेट रॉड से ये काम भी कर सकते हो कि चेन को निकालना, और दूसरा काम उसे छोटी मोटी डिस्टेंसेस को भी डायरेक्टली मेजर कर लिया जाता है, ठीक है, बिना चेन के, ठीक है, बिना चेन के सीधे सीधे उससे आप एक दो मीटर छोटी छोटी डिस्टेंस को मेजर कर सकते हो, इसीलिए उसका नाम है ऑफसेट। तो बेसिकली काम तो क्या था इसका, ऑफसेट मेजर करना, छोटी डिस्टेंसेस को मेजर करना, हर समय चेन यूज ना करनी पड़े, लेकिन साथ ही साथ इसका दूसरा यूज भी कर लिया, जुगाड़ टेक्नोलॉजी। फिर होता है रेंजिंग। तो रेंजिंग दो तरह की होती है, डायरेक्ट रेंजिंग और इनडायरेक्ट, या रेंजिंग और रेंजिंग आउट। इसमें direct ranging, indirect ranging and random line method, ठीक है। तो ये सब आपको बताया गया था। चलिए अब इसमें आता है correction, correction for chain measurement. सबसे पहला होता है स्टैंडर्डाइजेशन करेक्शन। स्टैंडर्डाइजेशन करेक्शन का मतलब ये होता है कि जिस चेन को आप 20 मीटर का समझ रहे हो, जिस चेन को आप 20 मीटर का समझ रहे हो वो चेन 20 मीटर की हो ये कोई जरूरी नहीं है, उसकी लंबाई ज़्यादा भी हो सकती है, उसकी लंबाई कम भी हो सकती है, ठीक है। तो उसको बोला जाता है टू लॉन्ग या टू शॉर्ट, टू लॉन्ग या टू शॉर्ट। अब यहाँ पर एक सवाल आता है कि अगर मैं कहूँ कि आपकी जो चेन है, आप 20 मीटर की चेन लेके चल रहे थे and this chain is too long, ये चेन जो थी वो टू लॉन्ग थी, टू लॉन्ग था मतलब था 20 मीटर की जगह ये 20.1 मीटर की हो गई, तो बताओ जो मेजर्ड डिस्टेंस आएगी वो ज़्यादा आएगी या कम आएगी? मेजर्ड डिस्टेंस जो आएगी वो ज़्यादा आएगी या कम आएगी? ऑप्शन ए मोर और ऑप्शन बी लेस, क्या आएगी जल्दी बताओ। अगर 20 मीटर की चेन 20 मीटर की बजाय इक्कीस दस, बीस दशमलव एक मीटर की हो तो मेजर डिस्टेंस ज़्यादा आएगी या कम आएगी? क्या कहोगे जल्दी बताओ। और इसी से डिसाइड होगा कि आपका एरर क्या होगी, करेक्शन क्या होगा। तो सभी समझ गए लेस आएगी। क्यों लेस आएगी? क्योंकि जिस डिस्टेंस को तुम 20 मीटर मान रहे हो वो एक्चुअल में कितनी है, 20.1 मीटर है। तो मान लो अगर आपने 40 मीटर डिस्टेंस, आपने कहा कि ये डिस्टेंस जो है वो 40 मीटर है, टोटल 40 मीटर है, तो ये भी 20 मीटर भी, लेकिन वास्तव में कितनी है वो 20.1, 20.1, ठीक है। तो गड़बड़ हो गई। तो एरर कैसी होगी, एरर निगेटिव होगी या पॉजिटिव होगी? तो एरर कैसी होगी, एरर निगेटिव होगी या पॉजिटिव होगी? तो याद रखिएगा एरर निगेटिव होगी, क्योंकि एरर होता है measured value minus actual value. Error क्या होता है, measured value minus actual value. तो एरर जो होगी निगेटिव होगी। अगर एरर निगेटिव होगी तो करेक्शन कैसा होगा, तो करेक्शन होगा पॉजिटिव। करेक्शन हमेशा एरर का उल्टा होता है। क्यों? क्योंकि करेक्ट करने के लिए वैल्यू ऐड करनी पड़ेगी। करेक्शन के लिए क्या करना पड़ेगा, वैल्यू आपको ऐड करनी पड़ेगी। ठीक है भैया। और इसको मैंने एक बड़ा सरल सिंपल सा तरीका बताया था कि कोई फॉर्मूला कुछ भी याद नहीं करना आपने, आपने कुछ भी याद नहीं करना। तरीका क्या है कि आप ये सोचो कि जो करेक्ट लेंथ अगर आपको निकालनी है, अगर आपको करेक्ट लेंथ फाइंड आउट करनी है तो आप क्या करो, मेजर्ड डिस्टेंस, जो डिस्टेंस आप मेजर करके आए हो एल एम अपॉन जो लेंथ है, जो गलत लेंथ है, लेंथ है उस लेंथ से आप क्या कर लेंगे, इसको डिवाइड कर देंगे। तो आपको नंबर ऑफ चेन मालूम चल जाएंगी और उसको आप क्या करेंगे, एक्चुअल लेंथ से मल्टीप्लाई कर दोगे, या आप कहिए कि जो हम्म एक्चुअल लेंथ से आप मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपको क्या मिल जाएगी, करेक्ट लेंथ मालूम चल जाएगी। जैसे फॉर एग्जांपल हमने कहा कि आप मेजर करके आए ये डिस्टेंस 100 मीटर, आपने कहा कि भाई ये डिस्टेंस जो है मैंने 100 मीटर डिस्टेंस नाप ली और चेन जो है वो 20 मीटर की थी। या मैंने ही आपसे कहा, मैंने कहा कि भाई जरा जरा ये 20 मीटर की चेन ले जाओ और जरा 100 मीटर की डिस्टेंस नाप दो। आप गए खुशी खुशी 20 मीटर की चेन लेके, आपने कहा देखो सर ए से ए से बी तक 20 मीटर ये हो गया, 20 मीटर ये हो गया, 20 मीटर ये हो गया, A B C D E F, तो 20 20 20 20 और 20, ठीक है। तो आपने कहा 100 मीटर हो गया। लेकिन मैंने कहा जरा चेन की लेंथ देखो ये 20 मीटर है या ज़्यादा है, आपने कहा चलो देखते हैं, पता चला ये 20.1 मीटर थी। तो बेसिकली ये 20.1 थी, ये भी 20.1 थी, ये भी 20.1 थी, ये भी 20.1 थी, ये भी 20.1 थी। तो अगर मुझे एक्चुअल लेंथ निकालनी है तो 20.1 कितनी बार आया, 5 बार। तो मैं क्या करूंगा, 20.1 को 5 से मल्टीप्लाई करूंगा तो 100.5 मीटर आएगा, ठीक है। लेकिन क्या हम ऐसे नंबर लाइन बनाते रहेंगे क्या? नहीं। तो हम लोग क्या करेंगे, हम नाप के कितना लाए थे 100, नॉमिनल लेंथ कितनी थी 20, तो 100 बटे 20 करके मुझे मालूम चल गया कि ये जो चेन थी वो 5 बार पड़ी थी ग्राउंड में। ए से बी तक एक चेन, बी से सी तक दूसरी चेन, सी से डी तक तीसरी चेन, डी से ई तक चौथी चेन, डी ई से एफ तक पांचवी चेन, तो 100 बटे 5 और फिर एक्चुअल लेंथ से मल्टीप्लाई कर दिया 20.1 से, तो मुझे क्या आ गया, एक्चुअल लेंथ आ गई, ठीक है। तो ये सबसे सही तरीका होता है इसको करने का। तो जो वैल्यू मेजर करके आए उसको nominal length, L measured upon nominal, nominal L M upon L N, तो measured value M by N कर दो, measured value upon nominal length, और इसको फिर एक्चुअल लेंथ से मल्टीप्लाई कर दो। अब इसमें करेक्शन एरर निकालना है तो फिर आप इसके थ्रू निकाल सकते हो, ठीक है भाई। चलिए नेक्स्ट होता है स्लोप करेक्शन।
स्लोप करेक्शन में सिंपल सा होता है कि आपको मेजर करनी होती है हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस, लेकिन स्लोप पर मेजर हो जाती है ये ये वाली लेंथ। तो ऐसे केस में ये लेंथ अगर मुझे मेजर करनी तो लेंथ कितनी होगी, एल कॉस थीटा होगी। इधर कंपोनेंट लेंगे एल कॉस थीटा, तो करेक्शन कितना हो जाएगा, करेक्शन हो जाएगा actual value minus measured value, और एरर होता है measured value minus actual value. तो करेक्शन हो जाएगा actual value L cos theta minus measured value L, L common ले लिया cos theta minus one, minus common ले लिया माइनस का L one minus cos theta. तो देखो करेक्शन क्या आ गया, निगेटिव। करेक्शन क्या आ गया, निगेटिव। ठीक है, अब यहां पर बच्चों को बड़ा कंफ्यूजन हो जाता है, यहां पर बच्चों को बड़ा कंफ्यूजन हो जाता है। यहां पर कहते हैं सर यहां पर एल ज्यादा है तो यहां पर करेक्शन निगेटिव कर रहे हो, ऊपर चेन ज्यादा थी तो करेक्शन आप पॉजिटिव कर रहे थे, ये क्या चक्कर है। तो यहां पर ध्यान ये रखना है कि जब चेन की लेंथ बढ़ती है तो चेन की लेंथ बढ़ती है तो एक्चुअल में मेजर्ड लेंथ घट जाती है। चेन की लेंथ जब बढ़ती है तो मेजर्ड वैल्यू घट जाती है, इसलिए करेक्शन पॉजिटिव होता है। और जब चेन लेंथ कम हो जाती है तो मेजर लेंथ बढ़ जाती है, इसलिए करेक्शन जो होता है वो निगेटिव होता है। ठीक है, तो उल्टा होता है हमेशा कि कोई भी ऐसा फैक्टर जिसकी वजह से एक्चुअल लेंथ, एक्चुअल वैल्यू बढ़ी हुई मिलती है वहां पर करेक्शन निगेटिव होता है, और जब एक्चुअल लेंथ घटी हुई मिलती है तो करेक्शन क्या होता है, निगेटिव। तो चेन या टेप की लेंथ बढ़ने का उल्टा इफेक्ट होता है। चेन की लेंथ बढ़ने का मतलब ये नहीं होता कि ग्राउंड पर डिस्टेंस बढ़ रही है, ग्राउंड पर लेंथ अगर ज्यादा है, ग्राउंड पर लेंथ अगर ज्यादा मिल रही है आपको किसी भी वजह से, तो वो सारे के सारे करेक्शन क्या होंगे, निगेटिव होंगे। सारे के सारे करेक्शन क्या होंगे, निगेटिव होंगे। अब ये कई सारे फैक्टर की वजह से लेंथ बढ़ी हुई मिल सकती है, जैसे स्लोप की वजह से, स्लोप की वजह से लेंथ बढ़ी हुई मिलेगी, ठीक है, बढ़ी हुई मिलेगी। बैड रेंजिंग है उसकी वजह से भी होगी। अब यहाँ पर ध्यान देना, मान लीजिए यही जो स्लोप है, ये जो स्लोप है ये आपको थीटा के टर्म में ना देकर इस तरह से एच के टर्म में, कि ये एच है और ये लेंथ एल है, तो इसमें जो करेक्शन आएगा वो आएगा माइनस का H square upon two L. ये माइनस का H square upon two L minus का L into one minus cos theta के ही बराबर होगा। ठीक है, बैड रेंजिंग की वजह से क्या होगा कि ये पॉइंट सीधे सीधे मेजर करना था बट रेंजिंग गड़बड़ हो गई, तो ये पॉइंट बी की जगह पर आप टेढ़े चले गए, जाना था इस लाइन के अलोंग, पहुंच गए इस लाइन के अलोंग। तो ये भी सेम चीज है, जो स्लोप वाला है वही है, बस स्लोप वर्टिकल प्लेन में और ये हॉरिजॉन्टल प्लेन में, बट बोथ आर सेम. इसलिए यहाँ पर भी जो करेक्शन होगा बस वहाँ एच से दिखाया था, यहाँ डी से लिख देते हैं, तो माइनस का D square upon two L और थीटा के टर्म में माइनस का L into one minus cos theta.
फिर करेक्शन फॉर टेप करेक्शन, ठीक है, तो सेम चीज़ है, इसमें एक होता है स्टैंडर्ड पुल करेक्शन। तो मैंने आपको som के फॉर्मूले से बताया था कि सिग्मा बराबर क्या होता है, ई एप्सिलॉन, हुक्स लॉ, ठीक है। तो स्ट्रेस क्या हो जाएगा, P minus P S upon A, E का ई ही रहेगा, डेल्टा एल अपॉन एल। तो डेल्टा एल को ही हम लोग करेक्शन लिख देते हैं, तो P minus P S upon A into L. यहाँ पर बेसिकली क्या होता है, टेप को हमें एक, हमने डिजाइन किया होता है कि स्टैंडर्ड पुल से खींचने के लिए, भाई खींचना पड़ेगा नहीं तो टेप लटक जाएगा, लेंथ गड़बड़ हो जाएगी, तो मेजर करना है तो उसको सीधा रखना पड़ेगा, ठीक है। तो बस P को इस फॉर्मूले में P की जगह पर P minus P S put कर देते हैं। अगर ये वैल्यू पॉजिटिव आती है तो करेक्शन पॉजिटिव होगा, अगर ये वैल्यू निगेटिव आती है तो करेक्शन निगेटिव होगा, ठीक है। पॉजिटिव तो पॉजिटिव, निगेटिव तो निगेटिव। चलिए फिर होता है टेम्परेचर की वजह से करेक्शन। तो ये सिंपल सा हो जाता है alpha delta T into L. ये भी हमने som में पढ़ रखा है कि जो थर्मल स्ट्रेन होती है अल्फा डेल्टा टी होती है, लेंथ से मल्टीप्लाई करेंगे तो करेक्शन आ जाएगा। यहाँ पे वही बात है, जो टी नॉट है वो स्टैंडर्ड टेम्परेचर और टी एम क्या है, फील्ड का टेम्परेचर है। अगर ये टेम्परेचर पॉजिटिव है तो करेक्शन पॉजिटिव, और अगर ये टेम्परेचर निगेटिव है तो टेम्परेचर करेक्शन निगेटिव ऑटोमेटिकली आ जाता है। फिर आता है सैग करेक्शन। सैग करेक्शन का मतलब है कि इन दो पॉइंट के बीच में हमें चेन को खींच कर बांधना, पकड़ना था टाइट करके, बट ये इस तरीके से क्या हो गई, लटक गई। इस तरीके से ये क्या हो गई, आपकी चेन लटक गई। तो इसमें क्या हो जाएगा, ये डिस्टेंस है कम बट नप जाएगी ज़्यादा, ये डिस्टेंस है कम लेकिन इस चेन के लटकने की वजह से नप जाएगी ज़्यादा, तो करेक्शन कैसा होगा, निगेटिव। और ये करेक्शन होता है माइनस का W square L cube upon twenty four P square, जहां डब्ल्यू क्या है, इसका यू डी एल है, एल क्या है, इसकी लेंथ है, पी क्या है, पुल है जिस फोर्स से खींच रहे हो। अब यहाँ पर इस एल क्यूब को मैं लिख सकता हूँ एल स्क्वायर इंटू डब्ल्यू, तो टोटल वेट के रेस्पेक्ट में करेंगे तो W square upon twenty four P square into L हो जाएगा। कभी कभी होता है कि इस चेन को हम लोग कई बार इस तरीके से मल्टीपल राउंड्स में इस तरीके से ये सैग कर रही है, तो जो टोटल लेंथ होती है, टोटल लेंथ चेन की, मान लो तीस मीटर की चेन है और ये पाँच पाँच मीटर से इस तरीके से हो गई तो एन की वैल्यू सिक्स हो जाएगी, है ना, छः पंजे तीस, तो एल बराबर एन एल वन, तो यहाँ से एल वन, एक इसकी लेंथ आ जाएगी एल बाई एन, ठीक है। जब इसको ऊपर वाले फॉर्मूले में पुट करोगे तो आपको फॉर्मूला ये मिल जाएगा W square L cube upon twenty four N square P square या capital W square L upon twenty four N square P square, ठीक है। ये वाला डब्ल्यू यू डी एल और ये डब्ल्यू टोटल वेट। फिर एक मीन सी लेवल करेक्शन होता है कि आप बेसिकली सी लेवल से कितनी हाइट एच पर आप लोग मेजरमेंट कर रहे हो, तो माइनस का एल एच अपॉन आर होता है, निगेटिव, ठीक है। Order of field work in chain surveying, reconnaissance, marking of station, running survey line, taking offsets.
ठीक है, ये था कुछ कुछ चीज़ें चेन सर्वेइंग के बारे में। नेक्स्ट आपका कंपास सर्वेइंग। कंपास सर्वे एक ऐसा सर्वे होता है जिसमें बेसिकली आप क्या करते हैं, लीनियर मेजरमेंट के साथ साथ एंगल भी मेजर करते हो। लेकिन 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 कंपास से क्या होता है, हम लोग डायरेक्टली एंगल मेजर नहीं कर सकते। कंपास के थ्रू हम लोग क्या करते हैं, एक स्टैंडर्ड डायरेक्शन होती है जिसको हम लोग मेरिडियन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, मेरिडियन। उस पर्टिकुलर मेरिडियन से ही आप लोग एंगल मेजर कर सकते हो और उस एंगल को हम लोग बोलते हैं क्या, बियरिंग। क्या बोलते हैं, बियरिंग। जैसे ये नॉर्थ साउथ डायरेक्शन है और मैं इस पॉइंट पर हूँ, तो यहाँ से अगर मुझे ये एंगल मालूम हो और ये डिस्टेंस मालूम हो तो मुझे बी पॉइंट मालूम मिल जाएगा। इसी तरह से बी पर नॉर्थ साउथ डायरेक्शन निकाली, यहाँ से अगर मुझे सी पॉइंट का एंगल मालूम हो नॉर्थ साउथ से और ये डिस्टेंस मालूम हो तो सी पॉइंट आ जाएगा और एंड सो ऑन। इस तरीके से हम लोग क्या करेंगे, वर्क करते चले जाएंगे। ठीक है, तो the method of establishing control point by taking linear and angular measurement are called traversing. Traverse दो तरह के होते हैं, close traverse and open traverse. Hindi बोलते हैं माला रेखा। तो ये आपका क्लोज ट्रेवर्स है, जहां से चले थे वर्क करते करते वहीं वापस आ गए। ओपन ट्रेवर्स में, ठीक है, जैसे रेल रोड है, कैनाल है, रेलवे ट्रैक है, उनके लिए ओपन, और किसी बिल्डिंग वगैरह के लिए close. Close traverse, open traverse. ठीक है, चेन सर्वेइंग में और ट्रेवर्स सर्वेइंग में डिफरेंसेस। चेन सर्वेइंग में अगेन केवल linear measurement, no angular. Traverse में बोथ लीनियर और एंगुलर दोनों तरह के मेजरमेंट होंगे। इसमें जो फ्रेमवर्क होता है वो ट्रायंगल से मिलकर बना होता है, इसमें कोई ट्रायंगल बनाने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर चेक लाइंस बनानी होती है, यहाँ पर चेक लाइंस की जरूरत नहीं है। ठीक है, नाउ समझते हैं व्हाट इज मेरिडियन। तो मैंने आपको बोला था कि जो हम लोग एंगल लेते हैं कंपास के थ्रू, वो हमें क्या करना पड़ता है, किसी स्टैंडर्ड डायरेक्शन से लेना पड़ता है, उसी को हम लोग बोलते हैं मेरिडियन। ये आपके पास कई तरह के हो सकते हैं, true meridian, magnetic meridian, grid meridian, arbitrary meridian. आपको केवल दो से मतलब है, ट्रू से और मैग्नेटिक से। ट्रू क्या होती है, जो अर्थ का हमारा जो ज्योग्राफिकल नॉर्थ और ज्योग्राफिकल साउथ है, इनको मिलाने वाली लाइन जो होती है वो हमारी ट्रू मेरिडियन होती है, और ये हमेशा फिक्स्ड है, ये नहीं बदलेगी। लेकिन अर्थ के नॉर्थ, मैग्नेटिक नॉर्थ और मैग्नेटिक साउथ, यानी कि जिस डायरेक्शन में कंपास की नीडल रहती है उसको मिलाने वाली लाइन को हम लोग मैग्नेटिक मेरिडियन बोलते हैं। ये समय के साथ बदलती रहती है, ये समय के साथ बदलती रहती है। इन दोनों के बीच का जो एंगल होता है उसको बोलते हैं मैग्नेटिक डिक्लिनेशन। क्या बोलते हैं, मैग्नेटिक डिक्लिनेशन। तो डिक्लिनेशन क्या होता है, मैग्नेटिक नीडल यानी कि मैग्नेटिक नॉर्थ साउथ और ज्योग्राफिकल नॉर्थ साउथ के बीच का हॉरिजॉन्टल एंगल होता है। कौन सा होता है, हॉरिजॉन्टल एंगल, डेल्टा। अगर ये डेल्टा ईस्ट की ओर है तो हम इसे पॉजिटिव बोलते हैं, और अगर वेस्ट की ओर है तो हम लोग इसे क्या बोलते हैं, निगेटिव बोलते हैं। ईस्ट की ओर पॉजिटिव, वेस्ट की ओर निगेटिव। तो ट्रू मेरिडियन हो गया, मैग्नेटिक हो गया। अब इन दोनों में जो रिलेशन होता है वो ये होता है, या चलो वो बियरिंग की बात करेंगे आगे, ठीक है, बियरिंग की बात करेंगे। आर्बिट्रेरी अपनी मर्जी से मान लिया आपने, ठीक है। नेक्स्ट है बियरिंग। तो रेफरेंस लाइन को बोला मेरिडियन, तो रेफरेंस लाइन से कोई लाइन जो एंगल बनाती है उसी को हम लोग बोलते हैं बियरिंग, ठीक है। तो जिस तरीके से अगर एंगल ट्रू मेरिडियन से बन रहा है तो आपका जो एंगल होगा उसको बोलेंगे ट्रू बियरिंग, और अगर मैग्नेटिक बियरिंग से बना रहे तो उसको क्या बोलेंगे, मैग्नेटिक बियरिंग बोलेंगे। क्या बोलेंगे, मैग्नेटिक। ट्रू बियरिंग को एजीमुथ भी बोला जाता है, याद रखिएगा, ट्रू बियरिंग को एजीमुथ भी बोला जाता है, ठीक है। अभी जो मैग्नेटिक बियरिंग्स होती हैं तो हम लोग फील्ड में, याद रखिएगा फील्ड में जब मेजर करोगे तो हम जो मेजर करते हैं they are always magnetic bearing. याद रखिएगा फील्ड में हम लोग हमेशा मैग्नेटिक बियरिंग मेजर करते हैं, और मैग्नेटिक बियरिंग में मैग्नेट जो डिक्लिनेशन था उसको प्लस माइनस करके हम लोग ट्रू बियरिंग फाइंड आउट करते हैं। आप ट्रू बियरिंग को मेजर नहीं कर सकते ग्राउंड में। ग्राउंड में आप कंपास यूज करते हैं और कंपाउंड से क्या कैलकुलेट होगा, मैग्नेटिक बियरिंग। कंपास से क्या कैलकुलेट होगा, मैग्नेटिक बियरिंग। उस मैग्नेटिक बियरिंग में प्लस माइनस डेल्टा करके आप ट्रू बियरिंग फाइंड आउट कर सकते हैं। अभी जो मैग्नेटिक बियरिंग होते हैं इनको लिखने के दो सिस्टम होते हैं, एक होता है होल सर्किल बियरिंग और दूसरा होता है क्वाड्रेंटल या रिड्यूस्ड बियरिंग। रिड्यूस क्योंकि इनकी वैल्यू को रिड्यूस किया जाता है, कैसे किया जाता है तो देखिएगा, ठीक है। जब एंगल हमेशा नॉर्थ साउथ डायरेक्शन से लिया जाता है, हमेशा नॉर्थ साउथ यानी से, और केवल हमेशा नॉर्थ से क्लॉकवाइज, नॉर्थ साउथ लाइन, और इसमें भी नॉर्थ एंड से हमेशा क्लॉकवाइज एंगल मेजर करेंगे तो वो डब्ल्यू सी भी आपको मालूम है। ये थीटा, यहाँ पर ये थीटा, यहाँ पर ये थीटा, यहाँ पर ये थीटा। तो इस केस में आपकी वैल्यू जीरो से 360 के बीच में कुछ भी हो सकती है, जीरो से 360 के बीच में कुछ भी हो सकती है। लेकिन रिड्यूस्ड बेयरिंग में क्या होता है, हम लोग नॉर्थ साउथ से ही मेजर करेंगे, लेकिन जिधर से एंगल छोटा पड़ रहा होगा उधर से मेजर करेंगे। जैसे अगर आपका पॉइंट यहाँ पर है तो आप नॉर्थ डायरेक्शन से मेजर कर लोगे, अगर आपकी लाइन यहाँ है तो साउथ से मेजर कर लेंगे, अगर यहाँ है तो इधर साउथ से मेजर कर लेंगे, अगर यहाँ है तो नॉर्थ से मेजर कर लेंगे। तो ये हो जाएगा north theta east, south phi east, south beta west, north delta west. इस तरीके से आपको ये मालूम है, ठीक है। जैसे अगर ये लाइन है और ये एंगल 60 डिग्री है तो आप इसे क्या लिखेंगे, reduce bearing north 60 degree east, north से 60 डिग्री ईस्ट की ओर, ठीक है। अब मान लो ये होल सर्किल बेयरिंग 130 डिग्री थी, तो यहाँ से एंगल कितना होगा 50 डिग्री, तो मैं इसे बोलूंगा साउथ से ईस्ट की ओर, साउथ से ईस्ट की ओर 50 डिग्री, तब भी मैं वहीं पहुंचूंगा, वहीं पहुंचूंगा। तो बात एक ही है, बात एक ही है, ठीक है। दोनों को कन्वर्ट करना आप जानते हैं, बहुत आसानी से डायग्राम बना के कन्वर्ट किया जा सकता है, इसको याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है, डायग्राम बनाओ आंसर पाओ। फिर होता है एक fore bearing and back bearing. तो सर्वे की डायरेक्शन में, सर्वे की डायरेक्शन मतलब सर्वे आप ए से बी की ओर कर रहे हो, तो ए से खड़े होकर जब आप बी की ओर जब बियरिंग मेजर करोगे तो उसको हम बोलेंगे फोर बियरिंग। लेकिन आप बी पर गए और वापसी आपने पीछे की तरफ मुड़कर देखा ए की ओर, तो उसको बोलेंगे बैक बियरिंग। सिंपल सी बात है, बैक बियरिंग। लेकिन मेजर हमेशा कहाँ से करेंगे, नॉर्थ से ही करेंगे, अगर आप होल सर्कल बियरिंग में कर रहे हो। तो यहाँ पर देखो ये फोर बियरिंग है और इसी लाइन के लिए पूरा एंगल कंप्लीट पीछे की ओर देखेंगे तो क्या रहेगा, बैक बियरिंग हो जाएगा। फोर बियरिंग और बैक बियरिंग में रिलेशन क्या होता है, फोर बियरिंग और बैक बियरिंग में रिलेशन आपका क्या होता है, तो बैक बियरिंग बराबर होती है fore bearing plus minus one eighty. Back bearing बराबर होता है fore bearing plus minus one eighty. अगर फोर बियरिंग की वैल्यू 180 से कम है तो 180 जोड़ दो, ठीक है। बैक बियरिंग बराबर होता है fore bearing plus minus one eighty. अगर वैल्यू 180 से कम है तो 180 जोड़ दो, और 180 से ज्यादा है तो 180 क्या कर दो, माइनस कर दो। 180 क्या कर दो, माइनस कर दो। इसका डेरिवेशन आपको करवाया हुआ है, but no need, but no need, ठीक है। और अगर आपका जो बियरिंग सिस्टम है वो रिड्यूस्ड बियरिंग में है, किसमें है, रिड्यूस्ड बियरिंग में, तो, तो और भी आसान हो जाता है। फोर बियरिंग से बैक बियरिंग करने में नॉर्थ का साउथ कर दो, साउथ का नॉर्थ कर दो, ईस्ट का वेस्ट कर दो, वेस्ट का ईस्ट कर दो, उल्टा पुल्टा कर दो। Fore bearing north theta east थी तो back bearing south theta west बन जाएगी, साउथ थीटा वेस्ट बन जाएगी, ठीक है भैया। फिर होता है इनके बीच का इंक्लूडेड एंगल निकालने को आपसे पूछा जा सकता है। इंक्लूडेड निका, एंगल निकालने के दो केसेस बन सकते हैं कि जिन दो लाइन के बीच में एंगल निकालना है उनका ओरिजिन एक ही पॉइंट है, उनका ओरिजिन क्या है, एक ही पॉइंट है। जैसे ओ ए लाइन और ओ बी लाइन, ओ ए की जो बियरिंग थी वो थीटा थी और ओ बी की बियरिंग जो है वो फाई है, तो इनके बीच का एंगल आप देख सकते हो फाई माइनस थीटा निकल जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से मान लीजिए ये एंगल देखो थीटा है और ये पूरा एंगल क्या है, फाई है, तो इनके बीच का एंगल कितना रहेगा, फाई माइनस थीटा हो जाएगा। कितना रहेगा, फाई माइनस थीटा हो जाएगा, ठीक है। एक केस ये भी आ सकता है कि ओ से ए की बियरिंग थीटा है और ये बियरिंग फाई है। ऐसे केस में क्या होगा, आप ये वाला एंगल निकाल लेना पहले 360 माइनस फाई और फिर उसमें थीटा ऐड कर देना। तो इस केस में जो एंगल होगा वो होगा 360 माइनस फाइव प्लस थीटा। आपको याद होगा मैंने इस तरह के क्वेश्चन प्रैक्टिस करवाए थे एग्जाम, ठीक है, आई हुआ क्वेश्चन एग्जाम में। फिर दूसरा होता है when both the lines are originate from different point, यानी कि जो ए बी लाइन है वो यहाँ से ओरिजिनेट हो रही है और जो बी सी लाइन है वो यहाँ से ओरिजिनेट हो रही है। ऐसे केस में जो एंगल होता है इनके बीच का एंगल वो सिंपल सा होता है back bearing of previous line, पिछली लाइन की बैक बियरिंग में से अगली लाइन की फोर बियरिंग माइनस करनी होती है। पिछली लाइन की बैक बियरिंग में से अगली लाइन की फोर बियरिंग जो है वो माइनस करनी। देखो पिछली लाइन की बैक बियरिंग, ये पूरा एंगल जो यहाँ से निकलेगा, ये जो पूरा एंगल ये क्या है, पिछली लाइन की बैक बियरिंग, और ये एंगल क्या है, अगली लाइन की फोर बियरिंग, उसको माइनस किया तभी क्या मिला, ये एंगल मिला। ये कब लेते हैं, क्लॉकवाइज ट्रेवर्सिंग में लेते हैं। अगर ये वैल्यू निगेटिव आ जाए किसी वजह से तो उसमें 360 ऐड कर देना। अगर ये वैल्यू निगेटिव आ जाए किसी वजह से तो उसमें क्या कर देना, 360 ऐड कर देना। फिर एक होता है डिफ्लेक्शन एंगल, आप जा रहे थे ऐसे और मुड़ गए ऐसे, तो डिफ्लेक्शन एंगल कर्व चैप्टर में हम लोग इसको पढ़ते हैं। तो डायग्राम बनाकर आप डिफ्लेक्शन एंगल भी बड़ी आसानी से निकाल सकते हो, निकाल सकते हो, ठीक है। देन मैग्नेटिक डिक्लिनेशन मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, ऑलरेडी मैंने आपको बता दिया, ठीक है। अब याद रखिएगा कि डेल्टा अगर ईस्ट में है तो ऐड कर देते हैं और डेल्टा वेस्ट में है तो सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। तो मैग्नेटिक बियरिंग से ट्रू बियरिंग कैसे निकलती है? Magnetic bearing plus minus delta, magnetic bearing plus minus delta, ठीक है। देखो जैसे मान लीजिए ट्रू ये ट्रू नॉर्थ है और ये मैग्नेटिक नॉर्थ है, तो आपको जो एंगल मिलता है वो मिलता कहाँ से? ये आपकी मैग्नेटिक बियरिंग है, ये आपकी क्या है? मैग्नेटिक बियरिंग, मैग्नेटिक लाइन से डिस्टेंस। बट मुझे चाहिए कहाँ से? ट्रू से। तो ट्रू से फाइंड आउट करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा? डेल्टा ऐड करना पड़ेगा। इतने एंगल में डेल्टा ऐड करूंगा तब मुझे क्या मिलेगा? ट्रू बियरिंग। तो प्लस कर देते हैं। और अगर इधर हो जाता है तो आपको मैग्नेटिक से टोटल एंगल पता है, बट मुझे ट्रू एंगल चाहिए, तो इस टोटल में से जब मैं डेल्टा माइनस करूंगा तब मुझे ट्रू बियरिंग मिलेगी, ठीक है, ट्रू बियरिंग। तो यहाँ पर ये माइनस होगा, दिस इज करेक्शन. यहाँ पर क्या होगा? ये बेसिकली माइनस होगा, ठीक है। ये ऑब्जेक्टिव के लिए इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है आपसे, ऑब्जेक्टिव के लिए इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। देन होता है भैया आइसोगोनिक लाइन। आइसोगोनिक लाइंस क्या होती हैं? तो ये होती हैं sir how to find declination. बेटा ये हाउ टू फाइंड डिक्लिनेशन नहीं, इस समय उसका टाइम नहीं है। डिक्लिनेशन तो मैं सवाल में दिया होगा, ठीक है, दिया होगा। Lines passing through the points on earth surface at which declination is same. Same declination वाले पॉइंट्स को मिलाने वाली लाइन जो है वो आइसोगोनिक लाइन होती है, आइसोगोनिक लाइन होती है। और जीरो डिक्लिनेशन वाले पॉइंट्स को मिलाने वाली लाइन जो होती है वो क्या होती है? अगोनिक लाइन होती है। वो क्या होती है? अगोनिक लाइन होती है, ठीक है। बाकी भैया जो ओरिजिनल, जो आपकी ट्रू, जो ट्रू मेरिडियन है वो कभी चेंज नहीं होती है, ठीक है। तो इस तरह के न्यूमेरिकल्स भी आए हुए हैं। हमें दो पॉइंट्स, दो लाइन ऐसी मालूम होती हैं जिसका पुराना डिक्लिनेशन मालूम है, पुराना आपको ट्रू क्या कहते हैं, ठीक है, गिवन डेटा होगा आपके पास। आप सिंपल सा ही कह सकते हो कि किसी स्पेस पर आपको ट्रू बियरिंग, पहले की ट्रू बियरिंग मालूम थी और पहले की मैग्नेटिक मालूम थी। आज की ट्रू तो हमेशा सेम ही रहती है, सेम ही रहती है, ठीक है। तो M one plus delta one बराबर होता है M two plus delta two. तो M one delta one M two पता होगा तो आप डेल्टा टू आज का वहाँ पर क्या है डिक्लिनेशन निकाल सकते हो, चेंज होता रहता है, ठीक है। देख लो मैग्नेटिक डिक्लिनेशन क्या होता है, चेंज होता रहता है। पहला होता है सेक्युलर वेरिएशन, बहुत लंबे समय में जो चेंज होता है उसको सेक्युलर वेरिएशन बोलते हैं। एक साल में जो चेंज होता है उसको एनुअल वेरिएशन बोलते हैं। दिन में दो बार जो चेंज होता है या दिन में सुबह शाम के हिसाब से डायर्नल, और इरेगुलर वेरिएशन जो कभी भी अचानक कभी भी हो सकता है, ठीक है वो। फिर होता है लोकल अट्रैक्शन। लोकल अट्रैक्शन क्या होता है कि आप जब कंपास सर्वे कर रहे थे तो कंपास में जो नीडल है वो मैग्नेटिक है, वो लोहे से अट्रैक्ट हो सकती है। तो याद रखिएगा जहां पर आप सर्वे कर रहे हो, जहां पर आप सर्वे कर रहे हो अगर उसके आसपास में कोई परमानेंट ऑब्जेक्ट है, याद रखिएगा लोकल अट्रैक्शन को हमेशा परमानेंट ऑब्जेक्ट के लिए ही कंसीडर किया जा सकता है। जैसे कोई इलेक्ट्रिक पोल है, कोई रेलवे लाइन जा रही है, कोई हैंडपंप लगा हुआ है, कोई ट्रांसफार्मर रखा हुआ है, वो आपने बेल्ट पहन रखी है उसमें लोहे का बकल है, लोहे की चेन पास में पड़ी है वो। तो जिन ऑब्जेक्ट्स को आप सर्वे करते समय हटा सकते हो उनको लोकल अट्रैक्शन में कंसीडर नहीं किया जाता है, उनको लोकल अट्रैक्शन में कंसीडर नहीं किया जाता है, ठीक है भाई, ध्यान रखिएगा। लोकल अट्रैक्शन है या नहीं है कैसे मालूम चलता है? तो, तो ऐसे, ऐसी लाइन जिसकी फोर बियरिंग और बैक बियरिंग का डिफरेंस एग्जैक्टली 180 होता है, ठीक है, एक ऐसी लाइन जिसकी फोर बियरिंग और बैक बियरिंग का डिफरेंस एग्जैक्टली 180 होता है, उसके दोनों स्टेशन, ज़्यादातर ना उसके दोनों स्टेशन लोकल अट्रैक्शन से फ्री होते हैं, क्योंकि अगर एक पर भी लोकल अट्रैक्शन है तो फिर डिफरेंस एग्जैक्टली 180 डिग्री नहीं आएगा, ठीक है, इस तरीके से पहचानने को आ सकता है। फिर sum of external included angle होता है two N plus four ninety और इंटरनल का समेशन होता है two N minus four ninety. दोनों आपके एग्जाम में पूछे गए, दोनों आपके एग्जाम में पूछे गए। फिर होता है डिप। डिप क्या होता है कि जो नीडल होती है, नीडल जो होती है उसका हॉरिजॉन्टल से जो एंगल होता है वर्टिकल प्लेन में, उसको हम बोलते हैं डिप। ये जो डिप होती है पोल पर इसकी वैल्यू 90 डिग्री होती है, आपको मालूम है क्यों? क्योंकि नीडल हमेशा कहाँ जाना चाहिए, नॉर्थ, और नॉर्थ पोल कहाँ है, आपके पैरों के नीचे है, तो नीडल वर्टिकल हो जाना चाहिए, ठीक है, तो हॉरिजॉन्टल से एंगल बनाती है। सेम डिप वाले पॉइंट को मिलाने वाली लाइन को आइसो आइसोक्लिनिक बोलते हैं, ठीक है, और जीरो वालों को एक्लाइनिक। हाँ इस पर जी बिल्कुल पढ़ाई करते रहिए, ठीक है। अब देखिए दो तरह के कंपास होते हैं हमारे पास, एक सर्वेयर कंपास और एक प्रिज्मेटिक कंपास। इस पर एग्जाम में क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो सर्वेयर कंपास की जो लीस्ट काउंट होती है वो 15 मिनट यानी कि 1/4 डिग्री होती है, और प्रिज्मेटिक कंपास की जो लीस्ट काउंट होती है वो 30 मिनट यानी कि हाफ डिग्री होती है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। दूसरा सवाल ये आता है कि जो सर्वेयर कंपास है उसमें कौन सी बियरिंग आप यूज़ करते हो, तो सर्वेयर कंपास और इधर आपका प्रिज्मेटिक कंपास। तो यहाँ पर ध्यान ये रखना है कि सर ने बताया था पीडब्ल्यूडी के बारे में, सर ने बताया था पीडब्ल्यूडी के बारे में, तो सर ने क्या बताया था कि सर्वेयर कंपास में, एस से सर्वेयर कंपास में रिड्यूस्ड बियरिंग यूज होती है, जबकि पी से प्रिज्मेटिक कंपास में होल सर्किल बियरिंग होती है, ठीक है। प्रिज्मेटिक कंपास में होल सर्किल बियरिंग होती है, यह आपसे एग्जाम में सवाल पूछा जा सकता है, ठीक है। कंपास सर्वे खत्म हो गया, नेक्स्ट चलते हैं लेवलिंग। तो सबसे पहली बात तो लेवलिंग जो होती है वो वर्टिकल प्रोफाइल में वर्क करती है। वर्टिकल प्लेन में कहाँ पर लेवल बढ़ रहा है, कहाँ पर लेवल घट रहा है, उसको हम बोलते हैं लेवलिंग, लेवलिंग बोलते हैं, ठीक है। तो समझते हैं एक लेवल लाइन क्या होता है, याद रखिएगा लेवल लाइन कभी भी हॉरिजॉन्टल नहीं होती। लेवल लाइन जो होती है वो अर्थ के, लेवल लाइन जो होती है वो अर्थ की सरफेस के पैरेलल होती है, मीन्स फ्री, मीन्स सी लेवल के पैरेलल होती है, ठीक है। और ये कर्व लाइन होती है, क्या होती है, कर्व लाइन होती है। तो ऐसे पॉइंट जहां पर ग्रेविटी का सेम इफेक्ट पड़ेगा उसको लेवल लाइन बोलते हैं। बट क्योंकि अर्थ का कर्वेचर बहुत कम है, अर्थ की रेडियस बहुत ज़्यादा है, अर्थ का कर्वेचर बहुत कम है, तो प्रैक्टिकल पर्पज से जो लेवल लाइन होती है हमारे लिए डे टू डे वो हॉरिजॉन्टल लाइन होती है, ठीक है। जबकि देखिए यहाँ पर ये लेवल लाइन है तो हॉरिजॉन्टल लाइन इसके टेंजेंशियल होगी, यहाँ पर हॉरिजॉन्टल लाइन इसके टेंजेंशियल होगी। और देखिएगा दो हॉरिजॉन्टल लाइन 90 डिग्री पर मिल रही है, ये भी अपने आप में कमाल है कि दो हॉरिजॉन्टल लाइन 90 डिग्री पर मिल रही हैं। अगर मैं पोल पर और इक्वेटर पर हॉरिजॉन्टल लाइन खींचता हूँ तो 90 डिग्री पर मिलेंगी, ठीक है, क्योंकि लेवल लाइन की क्या है, टेंजेंशियल है, ठीक है, टेंजेंशियल। अब इसमें कुछ टर्म समझने चाहिए। बेंचमार्क, बेंचमार्क क्या होता है, एक ऐसा स्टैंडर्ड पॉइंट जिसके जिसके रेफरेंस से आप किसी भी पॉइंट का किसी भी पॉइंट का लेवल फाइंड आउट करते हो उसे क्या बोलते हैं, बेंचमार्क बोलते हैं। कई तरह के होते हैं। Great trigonometrical benchmark establish by surveyors of India, जो कि इंडिया में कहाँ है, मुंबई पोर्ट पर है। अब इसके रेस्पेक्ट में आप दूसरे बेंचमार्क, क्योंकि आप जब भी सर्वे करोगे, है ना, लखनऊ का सर्वे करना है तो बम्बई से तो स्टार्ट करोगे नहीं, तो पहले से पीडब्ल्यूडी ने क्या कर रखा होगा या सर्वेयर ऑफ इंडिया ने कुछ परमानेंट बेंचमार्क एस्टेब्लिश कर रखे होंगे। कुछ टेम्पररी बेंचमार्क होते हैं और कुछ आर्बिट्रेरी बेंचमार्क होते हैं, ठीक है। Now different type of methods of levelling. एक होता है डायरेक्ट लेवलिंग, जो कि आप लेवल के थ्रू करते हो, स्प्रिट लेवल के थ्रू जो लेवलिंग करते हैं, डम्पी लेवल, वो डायरेक्ट लेवलिंग। फिर बाकी कई तरीके होते हैं इनडायरेक्ट लेवलिंग के, जैसे ट्रिग्नोमेट्रिक लेवलिंग। ट्रिग्नोमेट्रिक लेवलिंग में क्या होता है, आपको याद होगा हाइट एंड डिस्टेंस हम लोग मैथमेटिक्स में चैप्टर पढ़ते थे, ठीक है। इसमें कुछ ट्रिग्नोमेट्री के फॉर्मूले लगा के कर सकते हो। बैरोमेट्रिक लेवलिंग में क्या होता है कि बैरोमीटर एक इंस्ट्रूमेंट होता है जिसमें आप लोग प्रेशर मेजर करते हैं, और आपको मालूम है जैसे जैसे हम लोग हाइट पर ऊपर जाते हैं प्रेशर जो है वो चेंज होता है। तो प्रेशर में चेंज को पकड़कर आप हाइट का आइडिया लगा दो तो वो बैरोमेट्रिक लेवलिंग हो जाएगी। इसी तरह से होता है हिप्सोमेट्रिक लेवलिंग। आपको मालूम है हाइट पर जाने पर प्रेशर कम होता है, प्रेशर जब कम होता है तो पानी का बॉइलिंग पॉइंट कम होता है, तो पानी के बॉइलिंग पॉइंट को मेजर करके आपको प्रेशर का आइडिया जाएगा और उससे आपको आइडिया लग जाएगा हाइट का। इसको बोलते हैं हिप्सोमेट्रिक लेवलिंग, हिप्सो, ठीक है, ये भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। फिर होता है डायरेक्ट लेवलिंग। इसके कई सारे तरीके हैं, simple levelling, differential levelling, check levelling, fly levelling, profile levelling, cross section levelling, reciprocal levelling, precise levelling. सबसे पहला है सिंपल लेवलिंग, ठीक है। सिंपल लेवलिंग जो होती है, it is use for determining the difference of elevations of two points which are visible from a single position of instrument. अगर दो पॉइंट, ऐसे दो पॉइंट है ए और बी, जो एक ही पोजीशन से दोनों दिखाई दे रहा है, तो आपने क्या किया, सी पॉइंट पर इंस्ट्रूमेंट को रखा, वहां से ए का लेवल निकाला, बी का लेवल निकाला और दोनों का डिफरेंस मालूम चल गया, वो है आपका सिंपल लेवलिंग। फिर होता है आपका डिफरेंशियल लेवलिंग। डिफरेंशियल लेवलिंग में क्या होता है, जो पॉइंट्स है, काम वही है सिंपल लेवलिंग वाला, लेकिन इसमें क्या होता है, पॉइंट्स बहुत दूर हैं, पॉइंट्स क्या है, बहुत दूर है, तो इनके बीच में इंटरमीडिएट पॉइंट्स होंगे, उनका लेवल भी आपको फाइंड आउट करना पड़ेगा और उसमें एक से ज़्यादा जगह पर इंस्ट्रूमेंट हमें क्या होता है, रखना पड़ता है। फिर होता है चेक लेवलिंग। नाम से मालूम चल रहा है कि चेक लेवलिंग किसने की जाएगी, जो भी वर्क आपने किया है उसको चेक करने के लिए। फिर होता है फ्लाई लेवलिंग। फ्लाई लेवलिंग उड़ते उड़ते, ठीक है, हवा का झोंका बनकर उड़ते उड़ते कौन सा काम होता है, जब बहुत जल्दबाजी में हम लोग होता है, तो जहां हमें एक रफ लेवलिंग करनी होती है, प्रिसीजन उतना ज़्यादा नहीं चाहिए, तो वहां पर हम लोग क्या करेंगे, फ्लाई लेवलिंग करेंगे।
फिर होता है प्रोफाइल लेवलिंग। प्रोफाइल लेवलिंग का मतलब क्या है, जैसे कोई रोड है उसका अलाइनमेंट अगर हमें फाइंड आउट करना है तो हम ऐसा अलाइनमेंट नहीं चाहेंगे, हम लोग ऐसा रोड का अलाइनमेंट नहीं चाहेंगे जहां पर कभी तो बहुत ज़्यादा राइज हो रहा है, कभी तो बहुत ज़्यादा फॉल हो रहा है, क्योंकि वो ग्रेडियंट को संभालना हमारे लिए क्या हो जाएगा, बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो हम एक ऐसा रोड प्रोफाइल सेलेक्ट करना चाहेंगे जहां पर एलिवेशन मोर और लेस क्या हो, सेम हो, ठीक है, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो रहा है दैट्स फाइन। तो हम लोग क्या करेंगे, एक रफ या कहिए एक प्रोफाइल बनाना चाह रहे हैं, एक प्रोफाइल लेवलिंग। तो लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन में इस लेवलिंग को करेंगे, वो आपका प्रोफाइल लेवलिंग। क्रॉस सेक्शन क्या होता है कि जो सड़क है उसका भी हमें ध्यान रखना है, कैम्बर वगैरह का, ठीक है। तो भैया जो, जो काम प्रोफाइल लेवलिंग का लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन में, क्रॉस लेवलिंग का वही जो काम है वो ट्रांसवर्स डायरेक्शन में। देन है रेसिप्रोकल लेवलिंग। रेसिप्रोकल लेवलिंग कब करनी पड़ती है, जब मुझे ए और बी के बीच का लेवल फाइंड आउट करना है। मान लो मुझे इनके बीच में एक फ्लाईओवर बनाना है, यहाँ पर ये कोई रिवर आ रही है, मुझे इसके ऊपर फ्लाईओवर बनाना है और ए और बी का मुझे एग्जैक्ट में लेवल डिफरेंस चाहिए, ठीक है। तो ऐसे केस में क्या होता है कि रिफ्रैक्शन और कर्वेचर और अदर इफेक्ट्स की वजह से इनकी रीडिंग में गड़बड़ आने लगती है। तो ऐसे केस में हम लोग रेसिप्रोकल लेवलिंग करते हैं। एक बार इंस्ट्रूमेंट को यहाँ रखते हैं और ए और बी के बीच का लेवल फाइंड आउट करते हैं, फिर इसको यहाँ रखते हैं और ए और बी के बीच का लेवल डिफरेंस फाइंड आउट करते हैं और फिर दोनों का एवरेज ले लेते हैं। ये होता है रेसिप्रोकल लेवलिंग। इससे तीन तरह की एरर खत्म होती हैं, error due to curvature, error due to refraction and error due to collimation, error due to collimation. अब समझिए जो लेवल का जो बिल्कुल जो सिंपल बेसिक फंडा कॉन्सेप्ट क्या है लेवलिंग करने का, वो ये है कि मान लीजिए यहाँ पर आपके पास ये एक सरफेस है, यहाँ पर ये कोई पॉइंट है और ये दूसरा पॉइंट है और इनके बीच का लेवल का मुझे डिफरेंस फाइंड आउट करना है। तो हमने क्या किया, यहाँ पर एक ये बेंच मार्क है, ये क्या है बेंच मार्क जिसका लेवल मुझे मालूम है। यहाँ पर हमने इंस्ट्रूमेंट रख दिया और ये स्टाफ है। अब याद रखिएगा यहाँ पर एक बात कि लेवलिंग में जहाँ पर इंस्ट्रूमेंट रखा होता है वो स्टेशन नहीं होता है, जहाँ पर इंस्ट्रूमेंट रखा होता है वो स्टेशन नहीं होता है, हमारा स्टेशन वो पॉइंट होता है जहाँ पर स्टाफ रखा होता है। क्या रखा होता है, जहाँ पर स्टाफ रखा होता है। स्टाफ कहाँ रखा है, यहाँ पर रखा है वाई वन, यहाँ पर रखा हुआ है वाई वन, ठीक है। तो हमने यहाँ पर इसको पीछे इधर देखा तो यहाँ पर रीडिंग मिल गई वाई वन। तो बेंचमार्क, बेंचमार्क के रेस्पेक्ट में इसका लेवल मुझे ऑलरेडी मालूम था, इसका लेवल जो है मुझे ऑलरेडी मालूम था, या कहिए यही पॉइंट हमारा बेंचमार्क है और बेंचमार्क के ऊपर ही हमने क्या रख दिया, ये रख दिया इंस्ट्रूमेंट, ठीक है। तो इस बेंचमार्क की जो हाइट है वो एच है, तो ये जो टोटल हाइट हो गई, ये टोटल हाइट हो गई कितनी होगी, एच प्लस वाई। इसको हम बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट। इसे हम लोग क्या बोलते हैं, हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट बोलते हैं, ठीक है। हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट मुझे मालूम चल गई, ठीक है। चलो अब यहाँ पर ध्यान दो, अब हमने क्या किया, इस स्टाफ को इस पॉइंट पर भेजा और हमने इधर की रीडिंग लेने को बोला। हमने क्या बोला भाई, इधर की रीडिंग बताओ, इधर की रीडिंग। तो इधर की रीडिंग आ गई वाई टू, इधर की रीडिंग क्या आ गई वाई टू। अब ये सोचिए अगर ये height H one plus Y थी और ये हाइट अगर वाई टू है तो एच की वैल्यू कितनी आ गई, Y two minus Y one आ गई ना आ गई। तो इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस, जो लेवल का डिफरेंस था वो हमें फाइंड आउट हो गया। This is simple levelling.
ठीक है, ये था हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट मेथड, और ये जो डिस्टेंस होती है इसको बोलते हैं हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट। तो हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट बेसिकली क्या होता है, जो लाइन ऑफ साइट होती है, हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट क्या है, जो लाइन ऑफ साइट होती है बेंच मार्क से उसकी हाइट होती है। तो बेंच मार्क से लाइन ऑफ साइट की जो हाइट होती है उसको बोलते हैं हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट। ठीक है, हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट। ठीक है, दूसरा इसी का एक और दूसरा तरीका होता है राइज एंड फॉल मेथड। तो राइज एंड फॉल को हमें ऐसा समझना होता है कि आप ये बताओ, जब यहाँ पर रीडिंग बढ़ गई तो लेवल घट गया या बढ़ गया? तो लेवल घट गया। जितना ज़्यादा इस स्टाफ पर रीडिंग आएगी उतना ये गड्ढे में आएगा, जितना ज़्यादा इस पर रीडिंग आएगी उतना ज़्यादा ये कहाँ जाएगा, गड्ढे में जाएगा। ठीक है, यानी कि उतना ही लेवल क्या हो रहा है, गिर रहा है। ठीक है, तो इसका हो गया फॉल। तो अगर ये reading Y two Y one से ज़्यादा हो गया तो हमें मालूम चल गया फॉल हो गया। क्या हो गया, फॉल। तो कितना फॉल हुआ, तो Y two minus Y one कर देंगे तो उतना फॉल हो गया, उतना फॉल हो गया। तो इन दोनों के बीच का डिफरेंस क्या रहेगा, Y two minus Y one हो गया। सिंपल सी बात है, ये हो गया। ठीक है, अगर यहाँ का लेवल फाइंड आउट करना है तो मुझे यहाँ का लेवल मालूम होता है और कितना फॉल हो गया वो मालूम है, तो यहाँ के लेवल में से अगर ये फॉल माइनस कर दूंगा तो यहाँ का लेवल आ जाएगा, यहाँ का लेवल आ जाएगा। सिंपल सी बात है। What is level, what is level? तो level is nothing but, level is nothing but distance या हाइट या elevation from some benchmark, benchmark. ठीक है, चलिए नेक्स्ट एक होता है हमारे पास inverted staff levelling. Inverted staff levelling में क्या होता है कि मान लीजिए कोई टनल है, कोई स्लैब है और इसकी हाइट ये हमें फाइंड आउट करनी है। ठीक है, तो ये आपके पास डेटम है, इस डेटम से ये आपका बेंचमार्क हो गया जिसकी हाइट एच है। इस रीडिंग को बोलते हैं बैक साइड, पीछे की तरफ जो रीडिंग ली जाती है उसको बैक साइड, आगे की तरफ जो रीडिंग ली जाती है दैट इज फोर साइड। तो पहले हम लोग क्या करते हैं, बेंच मार्क पर बैक साइड रीडिंग लेते हैं, बैक साइड वाई वन। तो देखो this H plus this Y one, ये क्या हो गया, हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट आ गया। अब इसमें क्या करते हैं, स्टाफ को उल्टा करके लटकाते हैं। तो उल्टा करके लटकाने मतलब ये जीरो है, तो ये जीरो है और ये रीडिंग दो आई, इसका मतलब ये डिस्टेंस कितनी है, दो मीटर है। तो स्टाफ को यहाँ पर उल्टा इन्वर्ट करके लटकाया जाता है, इसलिए इन्वर्टेड स्टाफ बोलते हैं। तो ये टोटल हाइट कितनी रहेगी, तो H plus Y one plus Y two. तो इन्वर्टेड स्टाफ के केस में तीनों रीडिंग को क्या कर देते हैं हम लोग, ऐड कर देते हैं, तीनों को क्या कर देते हैं, ऐड कर देते हैं। ठीक है भैया, फिर इसमें एक लेवल ट्यूब होती है, ठीक है, लेवल ट्यूब, लेवल ट्यूब की सेंसिटिविटी का फॉर्मूला होता है चार सौ बारह दशमलव पाँच तीन बटे आठ। ये सेंसिटिविटी क्या होती है कि जो लेवल ट्यूब होती है, इस लेवल ट्यूब पर यहाँ पर डिवीजन बने होते हैं, तो इनमें से एक डिवीजन सेंटर पर जो एंगल बनाता है उसी को हम बोलते हैं सेंसिटिविटी। अगर ये डिवीजन दो एम एम का है तो ये जो एंगल बनाएगा वो एंगल होगा सेकंड में 412.53 अपॉन आर, और इसी को इसकी क्या बोलेंगे, सेंसिटिविटी बोलेंगे। तो हम लोग देखते हैं कि रेडियस इतनी, चलिए Sensitivity of level tube can be increased by increasing radius, increasing length of the tube and increasing diameter of tube. और विस्कोसिटी अगर बढ़ती है तो सेंसिटिविटी कम हो जाती है, और अगर इनर सरफेस की रफनेस कम होगी तब भी सेंसिटिविटी जो है वो चेंज हो जाएगी, ठीक है, ठीक है। अब इसमें एक फॉर्मूला और होता है, ये फॉर्मूला, ठीक है, फाइन रेडियन बराबर होता है डी अपॉन आर बराबर एन एस अपॉन एल। इसमें क्या होता है, हमारे पास यहाँ पर एक स्टाफ होता है, तो पहले बबल जो होता है यहाँ पर होता है, ये रेडियस आर है। मान लीजिए बबल यहाँ से मूव कर गया तो इसकी जो टेंजेंट होती है वो इस स्टाफ पर कुछ रीडिंग एस देती है, तो ये रीडिंग एस है और ये एंगल एल है। यहाँ पर एन डिवीजन घूम गया और ये टोटल एंगल एल है, तो हम प्रूव कर सकते हैं डी अपॉन आर बराबर एन एस अपॉन एल बराबर फाइव, ठीक है। फिर हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट मेथड मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, height of instrument method already आपको बता दिया, ठीक है। Back sight, fore sight, intermediate sight क्या होता है? इंटरमीडिएट साइट क्या होता है कि बेसिकली जब हम लोग सर्वे कर रहे होते हैं तो एक जगह पर अगर हमने लेवल को या इंस्ट्रूमेंट को रखा है तो हम लोग आसपास के बहुत सारे पॉइंट्स का क्या करते हैं, लेवल फाइंड आउट कर लेते हैं। तो पहली रीडिंग होती है बैक साइड, आखिरी रीडिंग होती है फोर साइड। इन दोनों के बीच में जितनी भी रीडिंग लेंगे उनको बोलते हैं इंटरमीडिएट साइट, उनको बोलते हैं इंटरमीडिएट साइट। अब जो ये हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट मेथड है ये फास्ट है, कैलकुलेशन ईजी है, और यहाँ पर जो रिड्यूस लेवल होता है वो होता है height of instrument minus fore sight या इंटरमीडिएट साइट। यहाँ पर एक अरिथमेटिक चेक लगाया जा सकता है कि आपने जो वर्क किया है वो ठीक किया है या नहीं किया है। ये सवाल, ये फॉर्मूला एग्जाम में पूछता है। इसका फॉर्मूला है sigma back sight minus sigma fore sight बराबर last R L minus first R L. लेकिन इस प्रॉब्लम में इसमें एक ड्रॉबैक ये है कि जो इंटरमीडिएट साइट्स पर जो आपने रीडिंग ली थी इंटरमीडिएट स्टेशन पर, ठीक है, उन पर कोई एरर तो नहीं हुई है, वो इस मेथड से मालूम नहीं चल पाता है, वो इस मेथड से मालूम नहीं चल पाता है, ठीक है। फिर होता है राइज एंड फॉल मेथड, तो बेसिक कॉन्सेप्ट तो उसका बता ही दिया, बस इसमें आप चेक और समझ लो कि sigma back sight minus sigma F fore sight भी रहेगा, last R L minus first R L भी रहेगा। इसमें एक चीज़ और ऐड हो जाएगी, sigma rise minus sigma fall, sigma rise minus sigma fall. और इस तरीके से इसमें क्या होता है, इंटरमीडिएट साइट्स पर भी चेक लग जाता है, इंटरमीडिएट साइट पर भी चेक लग जाता है। इन्वर्टेड लेवलिंग भी बता दी, ठीक है। नेक्स्ट है भैया effect of curvature of earth and refraction. तो कर्वेचर की वजह से क्या होता है, कर्वेचर की वजह से क्या होता है कि रीडिंग जो है वो आपको बढ़ी हुई मिलती है, और जब कभी भी रीडिंग बढ़ी हुई मिलेगी तो करेक्शन कैसा होता है, निगेटिव। करेक्शन कैसा होता है, निगेटिव। तो कर्वेचर की वजह से करेक्शन जो होता है वो निगेटिव होता है और वैल्यू होती है माइनस का D square upon two R, ये आपसे पूछ लिया जाएगा, ठीक है। अर्थ की रेडियस लगभग लगभग चौंसठ सौ किलोमीटर होती है, अगर वो वैल्यू हम लोग यहाँ पर पुट कर दें, ठीक है, तो, तो जो कर्वेचर कर्वेचर की वजह से जो करेक्शन आता है वो आता है zero point zero seven eight five, zero point zero seven eight five D square. यहाँ पर जो करेक्शन होता है वो मीटर में होता है और डिस्टेंस जो होती है वो किलोमीटर में होती है, याद रखिएगा। दूसरा करेक्शन होता है रिफ्रैक्शन की वजह से। रिफ्रैक्शन की वजह से, ठीक है, रिफ्रैक्शन की वजह से क्या होता है, रीडिंग घट जाती है। जो रीडिंग आपको यहाँ मिलनी चाहिए थी, लाइट के मुड़ने की वजह से वो रीडिंग यहाँ मिलती है। तो जब रीडिंग घट जाती है तो करेक्शन कैसा होता है, पॉजिटिव होता है। करेक्शन कैसा होता है, पॉजिटिव। और ये जो करेक्शन होता है वो कर्वेचर की वजह से करेक्शन का वन बाई सेवन होता है, होता है positive one one by seven. तो इस वैल्यू को जब मैं वन बाई सेवन से डिवाइड करूंगा तो मिलता है zero point zero one one two D square. तो इन दोनों की वजह से जो कंबाइंड करेक्शन होता है, इन दोनों की वजह से जो कंबाइंड करेक्शन होता है, उन दोनों को आप ऐड कर दोगे, जब दोनों को ऐड कर दोगे तो आपको जो कंबाइंड करेक्शन मिलेगा, जो आपको कंबाइंड करेक्शन मिलेगा वो कितना मिलेगा, वो मिलेगा माइनस का zero point zero six seven three D square, minus का zero point zero seven six seven three D square, ठीक है, ये, ये मिल जाता है। अब एक होता है distance of visible horizon. Distance of visible horizon का मतलब होता है कि आप या तो यहाँ बिल्डिंग पर, यहाँ से आप कितना दूर तक देख सकते हो, या अगर आप यहाँ पर हो तो यहाँ से आप कितनी ऊंची बिल्डिंग को, ये बिल्डिंग आपको दिखाई देता है। अगर ये बिल्डिंग यहाँ होगी तो आपको दिखाई नहीं देगी, लेकिन यहाँ होगी तो दिखाई दे जाएगी, ये डिस्टेंस। तो हम लोग क्या करते हैं, इसको कर देते हैं कि zero point zero six seven three D square बराबर एच के आप रख दोगे तो यहाँ से डी की वैल्यू सॉल्व करोगे तो आएगा three point eight five under root H, three point eight five under root H करोगे आप तो आपको डिस्टेंस मिल जाएगी। यहाँ पर याद रखिएगा जो एच होगा वो आपका मीटर में होगा और जो डी होगा आपका वो किलोमीटर में होगा। इसको याद रखिएगा, बहुत बार एग्जाम में सवाल आता है, आता है, ठीक है भैया। अब मान लीजिए यही सवाल होता है कि इधर से एच वन हाइट का ऑब्जेक्ट था, इधर से एच टू का था और इनके बीच की डिस्टेंस पूछेगा तो डी वन निकाल लो, डी टू निकाल लो, दोनों को क्या कर सकते हो, ऐड कर सकते हो। डी वन डी टू को क्या कर सकते हो आप, ऐड कर सकते हो, ठीक है, ऐड कर सकते हो। देन है रेसिप्रोकल लेवलिंग। जोगराज जी वो जो वैल्यूज हैं हो सकता है वो जो पहले कंसीडर नहीं करते थे, बट ये रूल समय के साथ चेंज होते रहते हैं, क्योंकि जो रियल एस्टेट लॉबी है समझ लो, ठीक है, सब कुछ डेटा का खेल है ना, डेटा का खेल है। उन्होंने आपको बिल्डिंग बेचनी है, आपको एक अपार्टमेंट बेचना है, तो क्या होगा, आपको अगर मैं बोलूँ कि आपको मैं बोलूँ कि भाई हज़ार मीटर स्क्वायर का आपका हज़ार मीटर स्क्वायर का आपका फ्लैट है, ठीक है, और पचास लाख का है, तो ये सुनने में अच्छा लगेगा, या आपका 800 मीटर स्क्वायर का फ्लैट है पचास लाख रुपए का, वो ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो आपको सुनने में अच्छा लगेगा हज़ार मीटर स्क्वायर का पचास लाख में, समझ रहे हो। तो पहले एरिया कंसीडर नहीं करते होंगे, बट अब कंसीडर करते हैं, ठीक है, अब कंसीडर करते हैं नए कोड के अकॉर्डिंग। बाकी आप इसको गूगल कर लो तो आपको और अच्छे से इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, गूगल कर लो आप इसे, ठीक है। तो ये करते हैं या नहीं करते हैं, समझ रहे बेटा। एक सेकंड वेट कीजिए, गड़बड़ हो गई।
और बाकी एक I S code है, केवल दस पन्नों का कोड है, वो डाउनलोड कर लेना, ठीक है। चलो खैर, नाउ नेक्स्ट है रेसिप्रोकल लेवलिंग। रेसिप्रोकल लेवलिंग में क्या होता है, ध्यान रखिएगा कि ये हमारे पास पहले लेवल यहाँ रखा हमने, यहाँ पर यहाँ लेवल रखा और यहाँ पर ए पर रीडिंग ली और बी पर रीडिंग ली और लेवल का डिफरेंस फाइंड आउट किया, ठीक है, लेवल का डिफरेंस फाइंड आउट किया। फिर इसको हमने यहाँ पर रखा और दोनों के बीच के लेवल का डिफरेंस फाइंड आउट किया, दोनों के बीच का लेवल का डिफरेंस फाइंड आउट किया, तो जो फाइनल वैल्यू होती है, ठीक है, वो दोनों का क्या हो जाती है, एवरेज के बराबर हो जाती है। इससे आपका रिफ्रैक्शन, कर्वेचर और कोलिमेशन, ये तीनों एरर जो होती हैं दूर हो जाती हैं। हालांकि इसमें लोचा है एक, ठीक है, उसमें आपको पढ़ने की अभी जरूरत नहीं है, आप केवल बस इतना याद रखो कि रेसिप्रोकल लेवलिंग से ये तीनों जो है वो दूर हो जाती हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट होता है कंटूरिंग। तो लेवलिंग का काम होता है कंटूर मैप बनाना। What are contour? Same height वाले पॉइंट्स को मिलाने वाली लाइंस को हम लोग क्या बोलते हैं, कंटूर बोलते हैं, ठीक है। अगर यही काम अंडर वाटर किया जाए तो इसको बोलते हैं सबमरीन कंटूर्स और फैदम्स और बैथीमेट्रिक कर्व्स, ठीक। कंटूर इंटरवल क्या होता है, तो दो लाइन के बीच की जो वर्टिकल डिस्टेंस होती है, यानी फील्ड पर वर्टिकल डिस्टेंस, उसको बोलते हैं कंटूर इंटरवल। और इनके बीच की जो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस होती है उसको बोलते हैं हॉरिजॉन्टल इक्विवेलेंट। ये बहुत सारी चीज़ों पर डिपेंड करेगा, जैसे मैप का स्केल क्या है, मैप का पर्पस क्या है, नेचर ऑफ द कंट्री क्या है, टाइम कितना है, फंड कितना है, उन सब चीज़ों पर, ठीक है, उन सब चीज़ों पर। देन आपका होता है कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ कंटूर। इस पर एग्जाम में सवाल आता है, एक घुट पानी पीना फिर आगे बढ़ते हैं। तो देखिएगा कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ कंटूर, तो बस सुनते जाइएगा। सबसे पहला होता है कि अगर कोई जीरो वैल्यू कंटूर होता है, इसका मतलब वो कोस्ट लाइन पर है, कोस्ट लाइन मतलब सी लेवल पर है। तो अगर कोई कंटूर सी लेवल पर है तो उसका लेवल क्या निकल कर आएगा, जीरो आएगा। दो कंटूर कभी भी एक दूसरे को कट नहीं कर सकते। दो contour can never intersect each other except in case of overhanging cliff, केवल ओवरहैंगिंग क्लिफ के केस में कट कर सकते हैं। अगर इक्वली स्पेस्ड कंटूर है, इसका मतलब जो स्लोप होता है वो यूनिफॉर्म होता है। वाटरशेड लाइन या रिज लाइन को कंटूर जो होता है वो राइट एंगल पर कट करते हैं। इन सब के लॉजिक आपको पहले बताए गए हैं, ठीक है। जो स्टीपेस्ट स्लोप होगा वो कंटूर के बीच की जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होगी उसके अलावा होगा। क्यों? क्योंकि कम डिस्टेंस में ज़्यादा चेंज आ रहा है एलिवेशन में, ठीक है। दो कंटूर लाइन जो होती हैं वो कभी भी यूनाइट नहीं हो सकती एक सिंगल लाइन में, एक्सेप्ट वर्टिकल क्लिफ, ठीक है, वर्टिकल क्लिफ।
इसके अलावा इसके अलावा ये तो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आप जानते ही हैं कि अगर हायर वैल्यू कंटूर अंदर होते हैं और लोअर वैल्यू कंटूर बाहर होते हैं तो ये कि हिल या किसी माउंटेन को रिप्रेजेंट करते हैं, और लोअर वैल्यू कंटूर अंदर होते हैं और हायर वैल्यू कंटूर बाहर होते हैं तो ये किसी डिप्रेशन को, किसी पॉन्ड को, किसी तालाब को रिप्रेजेंट करते हैं, किसी गड्ढे को, आपको ये मालूम है, ठीक है। अगर दो कंटूर एक जगह पर कट करेंगे तो कट वाले पॉइंट पर दो एलिवेशन होंगे जो कि पॉसिबल नहीं है, केवल एक ही केस में पॉसिबल है, वो क्या है, जब वहाँ पर कोई वर्टिकल क्लिफ हो, जब वहाँ पर क्या हो, कोई वर्टिकल क्लिफ अवेलेबल हो, ठीक है। चलिए, अगर कंटूर लाइन इक्वल स्पेसिंग पर है तो यूनिफॉर्म स्लोप होता है, अगर कंटूर बहुत पास पास है तो स्लोप जो है वो स्टीप स्लोप होता है, अगर कंटूर बहुत दूर दूर है तो माइल्ड स्लोप होता है, ढाल जो होता है वो क्या होता है, बहुत कम होता है। रिज लाइन और वाटरशेड लाइन जो होती है वो कंटूर्स के क्या होती हैं, परपेंडिकुलर होती हैं, वैली कर्व जो होती है परपेंडिकुलर होती हैं, ठीक है। चलिए, इसके बाद आता है आपके पास measurement of area. Measurement of area, इसकी बात हमने आज एस्टिमेशन में भी की थी। पहला होता है मिड ऑर्डिनेट रूल। तो हम लोग क्या करते हैं, जिस भी जो जिस भी एरिया को हमें कैलकुलेट करना है उसको एन नंबर ऑफ सेगमेंट्स में हम लोग क्या कर लेते हैं, डिवाइड कर लेते हैं। तो इसको डी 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 डिस्टेंस के इक्वल सेगमेंट्स में डिवाइड कर लिया। अब हमें क्या मालूम है कि इनके मिडिल पार्ट पर या मिड सेक्शन पर हमें ऑर्डिनेट्स मालूम है H one H two and so on. तो मिड ऑर्डिनेट रूल में क्या करेंगे कि इसका एरिया मान लेंगे एच वन इंटू डी, मतलब एक तरीके से क्या हो गया, ये जो एच वन है मिड ऑर्डिनेट पर, उसको अगर एक रेक्टेंगल मान लिया जाए तो उसकी एवरेज हाइट को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। तो H one D plus H two D plus H three D and so on, D सब में से कॉमन आ जाएगा, तो मिड ऑर्डिनेट रूल के थ्रू जो एरिया हो जाएगा वो हो जाएगा डी इंटू सिग्मा एच। क्या हो जाएगा, डी इंटू सिग्मा एच हो जाएगा, ठीक है। हाँ, दूसरा होता है mid average ordinate rule. Average ordinate rule में क्या होता है कि अब हम यहाँ पर मिड सेक्शन पर एच वन नहीं निकालेंगे, एक्चुअल में क्या कर लेंगे, इसको एक ऐसे इसको एक ऐसे रेक्टेंगल में मान लेंगे कि जिसका जो हाइट होगा वो इन दोनों ऑर्डिनेट का एवरेज होगा। तो पहले वाले का एरिया निकालना है तो O one plus O two का एवरेज, दूसरे वाले का निकालना है तो O two plus O three का एवरेज, तीसरे का निकालना है तो ओ थ्री और ओ फोर का एवरेज, ठीक है, एंड सो ऑन। तो O one plus O two, ठीक है, गड़बड़ हो गई, गड़बड़ हो गई, वो उसमें था ट्रेपेजॉइड वाले में था, यहाँ नहीं था, ठीक है। यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर होगा कि इसको एक सिंगल रेक्टेंगल में कन्वर्ट करना पड़ेगा, सॉरी इसको क्या करना पड़ेगा, सिंगल रेक्टेंगल में कन्वर्ट करना पड़ेगा। और उसके लिए क्या करेंगे, इन सबके जो ऑर्डिनेट्स हैं उनका एवरेज लेना पड़ेगा। O one plus O two plus and so on, सारे ऑर्डिनेट्स को ऐड कर दो, जितने ऑर्डिनेट्स है उससे डिवाइड कर दो, उससे डिवाइड कर दो, ठीक है। तो ये एवरेज हाइट मिल जाएगी और उसको टोटल लेंथ कितनी है, टोटल लेंथ हो जाएगी एन इंटू डी, उससे मल्टीप्लाई कर दो। तो बेसिकली एल इंटू एच का फॉर्मूला है, इसको हमने एक रेक्टेंगल में कन्वर्ट कर दिया, लेंथ हो गई एन इंटू डी और इसकी जो विड्थ हो गई एच बराबर या हाइट हो गई O one plus O two plus O N plus one upon N plus one, ठीक है। ये हो गया एवरेज ऑर्डिनेट फॉर्मूला। अब जो मैं दूसरा फॉर्मूला बताता हूँ बेसिकली ट्रेपेजॉइडल फॉर्मूला था, ठीक है। ट्रेपेजॉइडल फॉर्मूला क्या होता है, समेशन ऑफ पैरेलल साइड, मतलब बेसिकली यहाँ पर ये भी एवरेज ही है, लेकिन वहां पर सबका एवरेज एक साथ निकाला, वहां पर सबका एवरेज एक साथ निकाला, यहाँ पर हमने क्या किया, दो दो का एवरेज निकाला, मतलब इन दोनों का एवरेज फिर इन दोनों का एवरेज, तो ये भी एवरेज रूल ही है, बट इसका नाम दे दिया गया ट्रेपेजॉइडल रूल। तो ये क्या होता है, आमने सामने, ठीक है, दो ऑफसेट का एवरेज इंटू उनके बीच की distance, O one plus O two upon two into D, O two plus O three upon two into D and so on. अब देखो ओ टू बाई टू यहाँ से मिलेगा, ओ टू बाई टू यहाँ से मिलेगा, ओ थ्री बाई टू यहाँ से मिलेगा, ओ थ्री बाई टू यहाँ से मिलेगा, तो ये हाफ हाफ जोड़ के प्लस वन हो जाता है, ठीक है। तो इसका फॉर्मूला क्या बन जाता है कि फर्स्ट और लास्ट का तो हाफ कर दो जोड़कर, पहला और आखिरी का जोड़ के हाफ कर दो और बाकी बीच के जितने ऑर्डिनेट है उन सबको सिंगल टाइम जोड़ दो। तो एरिया निकलेगा first plus last upon two plus sigma other ordinate into distance between them, into distance between them, ठीक है भाई, ये हो जाएगा। फिर एक होता है Simpson's one third rule. Simpson's one third rule जो होता है, सिम्पसन्स वन थर्ड रूल जो होता है वो बच्चे तब लगता है जब नंबर ऑफ ऑर्डिनेट आपके पास क्या हो, ऑड हो, नंबर ऑफ ऑर्डिनेट्स क्या हो, ऑड हो, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, फॉर्मूला होता है ए बराबर D by three, first ordinate plus last ordinate plus four times even ordinates plus two times odd ordinate, ठीक है, ऑड ऑर्डिनेट, ये फॉर्मूला आपका लगेगा। ये फॉर्मूला ही आपसे डायरेक्टली पूछा जा सकता है, न्यूमेरिकल भी आता है। ए बराबर D by three, first plus last plus four times even plus two times odd. इसमें क्या होता है, ये जो बाउंड्रीज होती है इनको पैराबोलिक आर्च माना जाता है। इनको क्या माना जाता है, पैराबोलिक आर्च माना जाता है, समझ गए ये फॉर्मूला। अब कभी कभी क्या होता है कि मान लो सर जो ऑर्डिनेट है वो ऑड ना हो इवन हो, तो क्या करेंगे, तो ऑड इवन लगाएंगे। इसमें क्या होता है, ऑड ऑर्डिनेट्स तक, यानी कि इतने के लिए तो क्या लगाएंगे, सिम्पसन फॉर्मूला, और जो बेटा ये आखिरी वाला होता है उसको निकालते हैं ट्रेपेजॉइड से, और फिर दोनों को क्या कर देते हैं, ऐड कर देते हैं, दोनों को क्या कर देते हैं, ऐड कर देते हैं। इसी तरीके से होता है वॉल्यूम मेजरमेंट। वॉल्यूम क्या होता है, area into height, area into height, ठीक है। तो जैसे अगर मैं आपसे कहूं, मैं आपसे कहूं कि जैसे एक फ्लोर ये है आपके पास, है ना, तो देखो अगर मैं इतने बीच का वॉल्यूम निकालना चाहूँ, कितने बीच का, अगर मैं इतने बीच का वॉल्यूम निकालना चाहूँ तो क्या मैं ये नहीं कह सकता कि यहाँ का एरिया इंटू हाइट? इसी तरीके से अगर मैं इतने बीच का वॉल्यूम निकालना चाहूँ तो क्या मैं ये नहीं कह सकता यहाँ का एरिया इंटू हाइट? लेकिन ये एरिया रेगुलर हो जरूरी थोड़ी ना, तो हो सकता है ये वाला एरिया ए वन हो, ये वाला एरिया ए टू हो, ये वाला एरिया ए थ्री हो, और इनके बीच में हमने डिस्टेंसेस फाइंड आउट कर ली D one D two and so on, तो यहाँ पर वॉल्यूम निकाल सकता है। तो फॉर्मूला बेटा बिल्कुल वही रहता है, केवल ऑर्डिनेट की जगह एरिया आ जाता है, ऑर्डिनेट की जगह क्या आ जाता है, एरिया। तो ट्रेपेजॉइडल में क्या था, पहले और आखिरी को जोड़ो, पहले और आखिरी का एवरेज ले लो, पहले और आखिरी को जोड़ के दो से डिवाइड कर दो और बीच वाले जितने भी एरिया हैं उन सबको ऐड कर दो और उनके बीच के डिस्टेंस से मल्टीप्लाई कर दो। ये है वॉल्यूम मेजरमेंट। प्रिज्माइडल फॉर्मूला में क्या रहेगा, बिल्कुल सेम फॉर्मूला रहेगा जैसा वहां पर था, केवल क्या करना है, एल बाई थ्री डिस्टेंस का वन थर्ड, पहले और आखिरी को जोड़ो, जितने इवन एरिया था उनका चार गुना और जितने ऑड एरिया था उनका दुगना, उनका ऑड एरिया था उनका दुगना करने का है। अब यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट कभी कभी ये आ जाता है, कॉन्सेप्ट क्या आता है कि मान लो, कॉन्सेप्ट ये आ जाता है कि मान लो कि आपको केवल दो ही एरिया मालूम थे, ठीक है, ये ऊपर वाला एरिया ए वन, ये वाला एरिया ए टू, ठीक है, और इनके बीच की डिस्टेंस जो थी वो मान लीजिए आपके पास थी टू एक्स, टू एक्स, जानबूझ के टू एक्स लिए, क्यों लिए बताते हैं अभी, ठीक है। अब इसको हमें सिम्पसन रूल से फाइंड आउट करना है, तो क्या करें, तो हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर बीच में अपनी तरफ से एक एरिया और एज्यूम करना पड़ेगा, ये वाला एरिया हमें बीच में एज्यूम करना पड़ेगा, लेकिन मैं इस एरिया को A one plus A two upon two इस तरीके से नहीं ले सकता, इस तरीके से एरिया नहीं ले सकते। कैसे लेना पड़ेगा एरिया, उसके लिए क्या करना पड़ेगा, जो ऊपर वाला एरिया मान लो इसकी लेंथ और विड्थ मुझे मालूम है, और नीचे वाले का जो एरिया है इसकी भी लेंथ और विड्थ मुझे मालूम है, ये एल वन we one और ये एल टू we to, तो इसकी जो डायमेंशन निकल कर आएंगी वो आएंगी L one plus L two upon two into V one plus V two upon two, समझ रहे हो। तो इनकी डायमेंशन का एवरेज लेके और उनका मल्टीप्लाई करके ये एरिया निकलेगा। और फिर फॉर्मूला लगाते समय बच्चे गलती कर देते हैं कि अब जो इंटरवल लेंगे वो इन दोनों के बीच का इंटरवल यानी कि एक्स लिया जाएगा। क्या लिया जाएगा, एक्स।
यानी कि अगर ओरिजिनल इंटरवल 10 मीटर था तो बेटा बीचों बीच में आपने एक नया एरिया लगा दिया तो आप ये 5 मीटर लोगे, यहाँ पर ये गलती हो जाती है, यहाँ पर ये गलती हो जाती है, ठीक है। तो 10 मीटर ना लेकर आप कितना रखना है, 5 मीटर रखना है फॉर्मूले में, यानी कि ten by three, ten by three ना रखकर कितना रखना पड़ेगा, फाइव बाई थ्री रखना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि अब किन्हीं दो एरिया के बीच की जो डिस्टेंस हो गई वो 5 हो गई। ये गलती मत करना एग्जाम में, ये गलती मत करना एग्जाम में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट होता है ट्रेवर्सिंग। ट्रेवर्सिंग में क्या करते हैं हम लोग, अलग अलग स्टेशन पर जाते हैं, अलग अलग स्टेशन पर जाते हैं और रीडिंग लेते हैं, ठीक है, रीडिंग लेते हैं। अब इसमें दो चीज़ आपको समझनी होती है, एक होता है लैटिट्यूड और दूसरा होता है डिपार्चर। तो ट्रेवर्सिंग का मतलब है घूम घूम कर सर्वे कर रहे हो आप, ए पॉइंट से बी पर गए, बी से सी पर गए, सी से डी पर, डी पर से ई पर आए। अब ये क्लोज ट्रेवर्सिंग है। इसी तरीके से आपकी क्या होती है, ओपन ट्रेवर्सिंग भी होती है। ट्रेवर्सिंग में आपको लीनियर और एंगुलर मेजरमेंट दोनों करने होते हैं। लीनियर मेजरमेंट आप चेन टेप उस सबसे कर सकते हो, एंगुलर मेजरमेंट आप थियोडोलाइट से भी कर सकते हो, कंपास से कर सकते हो, और इसको आप प्लेन टेबल से भी कर किया जा सकता है, प्लेन टेबल से भी इसको किया जा सकता है, ठीक है भैया। चलिए अब लैटिट्यूड एंड डिपार्चर क्या होता है, लैटिट्यूड एंड डिपार्चर क्या होता है इसको हम लोग समझते हैं जरा, ठीक है। देखिए तो मान लीजिए कोई लाइन ए बी है और ये नॉर्थ साउथ लाइन है, तो ये जो हो जाएगा वो बियरिंग हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा यार, देखो हाँ इसमें कोई दो राय नहीं है, मैं फिर समझा रहा हूँ आप, ये अगर क्लास चल रही है तो इसमें क्लास में आने का कंपल्शन नहीं है, क्लास आपको कंपलसरी नहीं करना है बिल्कुल भी, याद रखिएगा। अगर आपको नींद आ रही है तो आप सो जाओ, ताकि एग्जाम के पहले नींद भी बहुत ज़रूरी है। अगर आप देर रात तक जगोगे तो वो भी आपके लिए गड़बड़ है, पहली बात। दूसरा, अगर आपके नोट्स प्रिपेयर्ड हैं, आप लोगों ने पढ़ रखा है, तो इस समय पर self study is most important thing. मैं डेली बता रहा हूँ, ये वाले सेशन केवल ऐसे बच्चों के लिए हैं जिन्होंने यहाँ तक अभी तक चीज़ें पढ़ी नहीं हैं, पढ़ी है तो उनको खुद से पढ़ने में दिक्कत आ रही है, डर लग रहा है, खुद से पढ़ने बैठते हैं पढ़ा नहीं जाता, मेरे साथ साथ पढ़ सकते हैं। ये केवल, ये सेशन केवल उन बच्चों के लिए है, ठीक है। तो इस सेशन को आपने कंपल्शन में नहीं करना है, ठीक है। इस समय पर जो आप खुद से पढ़ोगे वही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो आप इस समय पर खुद से पढ़ेंगे वही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है बच्चे, इसलिए हाँ। तो जो लोग भी जाना चाहें वो बिल्कुल जा सकते हैं, आराम से सो जाइए, 12 ऑलमोस्ट बज चुका है, सुबह 7 बजे उठिए अपना और फिर पढ़ाई में लग जाइए, ठीक है। जिनका एग्ज़ाम परसों है उनके लिए और भी ज़रूरी है। आप कल का दिन पूरा दिन आप, बल्कि मैं कहूँगा कल आप कोई क्लास मत करना, जिनका एग्ज़ाम परसों है कल कोई क्लास मत करना, एक घंटा वो एस्टिमेशन वाली क्लास में आना चाहोगे आ जाना, वरना अपने से खुद से रिवाइज करो, ठीक है। और जिनका एग्ज़ाम 23 को है वो कल ऑनलाइन आ सकते हैं, आना चाहें तो परसों उनको भी ऑनलाइन नहीं आना है, अगर आप एग्ज़ाम अच्छे से करना चाहते हैं तो, एग्ज़ाम अच्छे से करना चाहते हैं तो, ठीक है, खुद से रिवाइज कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा।
ठीक है, तो जाना चाहो जा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। देखो बेटा, तो ये एल लेंथ हो गई, तो एल लेंथ का कंपोनेंट अगर मैं इधर लूंगा तो कितना मिलेगा, एल कॉस थीटा, इसको बोलते हैं लैटिट्यूड। और इधर जो कंपोनेंट लेंगे इसको क्या बोलेंगे, डिपार्चर, ये क्या हो जाएगा, एल साइन थीटा। ठीक है, तो L cos theta L sine theta, तो इसके जो ऑर्डिनेट्स हो जाएंगे वो हो जाएंगे डी कॉमा एल। क्या हो जाएंगे, D comma L, it is just like X comma Y, it is just like X comma Y. ठीक है, इसको रट्टा नहीं मारना है आपने, साइन कन्वेंशन आपको पता होता है। ठीक है, इधर पॉजिटिव, इधर पॉजिटिव, इधर निगेटिव, इधर निगेटिव। तो जैसे अगर यहाँ पर है तो ठीक है, तो माइनस का एल कॉस थीटा और प्लस का एल साइन थीटा इसको कंसीडर किया जाएगा। ठीक है, किया जाएगा। अब चेक जो होता है ट्रेवर्स में वो ये होता है कि लैटिट्यूड का और डिपार्चर का जो एल्जेब्रिक समेशन है वो जीरो होना चाहिए। क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। तो आपका जो क्लोज ट्रेवर्स है, जो क्लोज ट्रेवर्स है वो आपके पास क्या हो जाएगा, उसमें एरर जीरो होगी चेक करने के लिए। और ओपन ट्रेवर्स में क्या होता है, एल्जेब्रिक सम ऑफ लैटिट्यूड बराबर difference in the latitude of final and initial control points, final and initial control points. ठीक है, फिर मान लीजिए हमने क्लोज ट्रेवर्स में अगर हमारा सर्वे बिल्कुल ठीक है तो लास्ट में हमें इस पॉइंट पर पहुंचना चाहिए था, लेकिन यहाँ ना पहुंचकर यहाँ पहुंच गए, तो इसका मतलब कुछ एरर आ गई, पहुंचना था यहाँ, पहुंच गए यहाँ, तो ये एरर हो गई ई एक्स और ये एरर हो गई ई वाई, तो ई बराबर क्या हो जाएगा, अंडर रूट में E X square plus E Y square. हाँ, good night, good night, good night. ठीक है, और एंगल निकालना चाहेंगे तो टेन थीटा बराबर हो जाएगा E X upon E Y. Relative error of closure जो होता है वो होता है error of closure upon perimeter of traverse, इसको लिखते हैं ई अपॉन पी। इसके बाद मैं अभी बंद कर रहा हूँ, ठीक है, इसके बाद मैं अभी बंद कर रहा हूँ। मिसिंग डेटा फाइंड आउट करना है तो दो इक्वेशन होंगी, इन दो इक्वेशन से आप मिसिंग डेटा जो है वो फाइंड आउट कर सकते हो, मिसिंग डेटा आप फाइंड आउट कर सकते हो। ठीक है, चलिए फिर आपको टैकोमीटर में मालूम ही है, टैकोमीटर के दो पॉइंट आपको फटाफट मालूम होने चाहिए। टैकोमीटर सिमिलर एंगल के कॉन्सेप्ट पर बेस्ड है। डी बराबर के एस प्लस सी फॉर्मूला होता है, के मल्टीप्लाइंग कांस्टेंट जिसकी वैल्यू सी होती एस सौ होती है, सी एडिटिव कांस्टेंट जिसकी वैल्यू जीरो होती है, जिसकी वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है। लेंस कौन सा यूज करते हैं, एनालेक्टिक लेंस यूज करते हैं। कौन सा लेंस यूज करते हैं, एनालेक्टिक लेंस यूज करते हैं। ठीक है, टैकोमीटर में इससे ज़्यादा नहीं जानना आपने, इतना ही काफ़ी है। ठीक है, टैकोमीटर में। चलो ठीक है, फिर चलो फिर जाओ आराम से पढ़ाई करो, एग्जैक्टली बारह बज गए, ठीक है, सो जाओ। ठीक है, थोड़ा सा कर्व, थोड़ा सा कर्व और थियोडोलाइट वगैरह, प्लेन टेबल वगैरह नोट्स से पढ़ लेना, नोट्स आपको दे रखे हैं मैंने, ठीक है, वहां से पढ़ लेना। ठीक है, चलो।